हेलो बच्चों, क्या हाल चाल आपके, कैसे हैं आप? बहुत ही सिंपल, बहुत ही प्यारा और बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर का revision कर रहे हैं आज हम लोग, जिसका नाम है change in profit sharing ratio among existing partner. Simple chapter है, कॉन्सेप्चुअल एग्जाम में हमेशा क्वेश्चंस आएंगे, ये जानना बहुत जरूरी है आगे के डिफरेंट चैप्टर्स के लिए, जिसमें एडमिशन, रिटायरमेंट, डेथ सब आएगा। आपको मैं <clears throat> इसका पूरा revision कराऊंगा, चाहे वो प्रैक्टिकल हो चाहे थ्योरी हो, सारी बातें हम लोग लेके चलेंगे। आपको बस एक बात ध्यान रखना है, इस वीडियो से रिवाइज करने के बाद आपने जो class में, रेगुलर class में जो आपने क्वेश्चन सॉल्व किए हैं उनको प्रॉपर तरीके से आप देख जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे एक शॉर्ट revision है। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि सारे कॉन्सेप्ट कवर करें और करूंगा भी, चाहे वो प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट हो चाहे वो थ्योरी हो, सब कुछ हम लोग कवर करेंगे और आपको मजा आएगा। तो हम शुरू करते हैं बिना टाइम में बात किए बगैर। इसका नोट्स मेरे बच्चे आपको इसी वीडियो के नीचे में डिस्क्रिप्शन में आपको दिख जाएगा, उसको आपको डाउनलोड कर लेना है और उससे आपने स्टडी करना है। मैंने कुछ क्वेश्चंस भी सॉल्व कराऊंगा जो कि आप ध्यान लेके चलेंगे। आइए मैं स्टार्ट करता हूँ। इस चैप्टर के अंदर में थ्योरी हम उसको बाद में देखेंगे। इसमें जो टॉपिक्स हम लोगों ने कवर करना है, रेशियो का कंप्यूटेशन कैसे होगा, रेशियो यानी कि, अ, जब रेशियो चेंज होगा तो न्यू रेशियो क्या होगा, और रेशियो चेंज होने के बाद कुछ पार्टनर्स नो डाउट की गेन करेंगे, कुछ सेक्रीफाइस करेंगे, वो गेनिंग सेक्रीफाइसिंग कैसे निकलेगा उनके बारे में स्टडी करेंगे। गुडविल जिसका वैल्यूएशन हमने पिछले revision class में देखा था उसका ट्रीटमेंट क्या होगा हम वो भी समझेंगे। रिजर्व डिफरेंट तरीके के होते हैं, वर्कमैन कंपनसेशन, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन, आपका जनरल रिजर्व है, कंटीजेंसी रिजर्व है, different types of reserve and losses होते हैं, उनका ट्रीटमेंट क्या होगा हम वो भी देखेंगे। Revaluation account, memorandum revaluation account, balance sheet update करना, उनके बारे में सीखेंगे। उसके बाद थोड़ा सा लग रहा है मुझे यहाँ पे ये, ये मैंने लिखा हुआ है कुछ, आपको मैं उधर नहीं दिखाऊंगा अभी। यहाँ देखिए अपडेटेड बैलेंस शीट जो होगा मेरे बच्चे वो कैसे बनेगा, हम उसका भी कॉन्सेप्ट को यहाँ पे समझेंगे आपके साथ, है ना। अपडेटेड जो आपका बैलेंस शीट है, आजा क्यों नहीं लिख रहा है, अच्छा मैंने इसको सिलेक्ट ही नहीं किया था। तो अब जो बैलेंस शीट होगा उसका क्या कॉन्सेप्ट होगा वो भी देखेंगे। एडजस्टमेंट्स ऑफ कैपिटल अकाउंट कैसे होगा एंड कंप्लीट थ्योरी, सब कुछ हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। आपको बहुत ध्यान से मेरी बात सुनते रहनी है, सारी बातें समझ में आएंगी और फटाफट सारी बातें हम लोग रिकॉल कर लेंगे। देखो इन सारी बातों को समझने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ आपके लिए बनाया है, इसको बनाना नहीं है, आप सुन लो, जब समझ में आ जाए मन करे तो आप नोट डाउन कहीं कर लेना, अभी आप सुनते चलिए मेरी बात।
देखो यहाँ पे क्या हुआ है, एक मैंने केस रेडी किया है कि ये आज के पहले, मतलब एक डेट मैंने यहाँ पे आपको दिया हुआ है, एक डेट आपका फर्स्ट अप्रैल 2021। इसके पहले मेरे बच्चे क्वेश्चन के मुताबिक, एक केस के मुताबिक थ्री पार्टनर से एबीसी और इनका ratio three is to two is to one का था। तो आज तक जितने भी इन्होंने एफर्ट डाले बिजनेस में वो three is to two is to one में हुआ। आज के पहले जो भी प्रॉफिट कमाया था, जो भी लॉसेज हुए थे, उनका डिस्ट्रीब्यूशन हमारे बीच में three is to two is to one में हुआ करता था। आज इन तीनों को लगा कि ये रेशियो हमारे बीच में चेंज होना चाहिए और अब रेशियो हमारे बीच में one is to one is to one होना चाहिए। अगर इनको ऐसा लगा one is to one is to one, मतलब ऐसा लगता है कि शायद पहले ए ज्यादा मेहनत किया करता था इसलिए उसको ज्यादा शेयर मिलता था, बट अब इक्वली मेहनत हो रहा है, हम तीनों का बराबर मेहनत कर रहे हैं जी, तो शेयर हमारे बीच में इक्वल होना चाहिए। तीनों लोग यहाँ पे बैठे और बोले कि नहीं भैया अब रेशियो इक्वल होगा। तीनों मान भी गए, पार्टनरशिप चलाना था, क्यों हम झगड़े करेंगे, अगर मेहनत इक्वल लगेगा तो ठीक है जी हम आगे इक्वल मिलेंगे। तो इसका मतलब कि इसके बाद फ्यूचर में मेरे बच्चे अब आने वाले समय में जो भी कुछ प्रॉफिट लॉस होगा वो सब हम क्या करेंगे, वन इस टू वन में, वन में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। देखो यहाँ पे कुछ झगड़े हैं जो कि रह सकते हैं अगर आपने तरीके से इनका ट्रीटमेंट नहीं किया तो। मतलब कि अगर ये जो अभी रेशियो चेंज हुआ तो फ्यूचर में कुछ झगड़े क्रिएट हो सकते हैं मेरे बच्चे एबीसी के बीच में, उनका निपटारा आज करना जरूरी है। वो कौन कौन से झगड़े मैं आपको दिखाऊं। बैलेंस शीट में एक नाम दिख रहा है आपका जनरल रिजर्व। ये रिजर्व ये तब क्रिएट किया गया था, आउट रिजर्व कहां से बनते हैं, आउट ऑफ प्रॉफिट। तो वो प्रॉफिट आपने कब कमाया था, इस पीरियड में कमाया था। इस पीरियड में रेशियो क्या था, three is to two is to one. तो जो रिजर्व प्रॉफिट से निकला है वो प्रॉफिट जिसको हमने इस रेशियो में कमाया था, अगर इसको बैलेंस शीट में हम छोड़ देंगे तो आगे मेरे बच्चे झगड़े होंगे। और क्यों? क्योंकि अब इस रिजर्व पे हमारा claim one is to one is to one में हो जाएगा। ये झगड़ा खत्म करना है। यही नहीं, ये जो प्रॉफिट लॉस का debit balance, that is called loss, अगर प्रॉफिट लॉस का डेबिट बैलेंस है तो लॉस होता है। एंड डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, कोई ऐसे एक्सपेंसेज जो हम पहले कर चुके हैं, एक्सपेंसेज जो पहले हो चुके हैं बट अभी तक हमने उसको प्रॉफिट लॉस से माइनस नहीं किया है, ऐसे एक्सपेंस बैलेंस शीट में दिखते हैं और वो डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, इसका ब्रॉड नाम होता है फिक्टिशियस एसेट्स, झूठे एसेट्स, मतलब वो एसेट्स है नहीं बट हम फिर भी बैलेंस शीट में एसेट साइड दिखाते हैं तो हम उसको फिक्टिशियस एसेट्स भी कह सकते हैं। फिर बच्चे ये दो नाम ऐसे दिख रहे हैं जो हम लोगों ने इस रेशियो में उसको, अ, शेयर करना था, मतलब ये लॉस या एक्सपेंस जो है वो इस रेशियो में हमने मेहनत किया था, लेकिन अगर हम इसको बैलेंस शीट में आज ऐसे ही छोड़ देंगे तो इसका हमारे ऊपर में claim one is to one is to one में हो जाएगा और बाद में झगड़े होंगे। आज हमें उन्हीं झगड़े को खत्म करना है। इनके साथ भी, इनके साथ कुछ और भी झगड़े होंगे, हम वो भी सलटाएंगे। देखो हम स-, झगड़े कैसे सलटाते हैं, है ना, सलटाते कैसे इस झगड़े को मैं आपको बताऊं। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग यहाँ पे बोलते हैं कि भैया ये देखो आप, मैं इसको आपको बताऊं ये झगड़े कैसे सलटेंगे, ठीक है ना। ये रहा, अब सुनेंगे मेरी बात, ये झगड़े कैसे सलटाए जाएंगे। हमने कहा कि देखो जी, आज जितने भी बैलेंस शीट में नाम है ना जो कि डिस्प्यूट्स क्रिएट कर सकते हैं, ये नाम उनको बैलेंस शीट में छोड़ो ही मत, उनको जिसका है ना उसके अकाउंट में प्लस माइनस कर दो। तो आज मेरे बच्चे हम लोग क्या करते हैं, we prepare partners capital account. हम लोग यहाँ पे बनाते हैं पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट और पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में इन नाम को हम लोग यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं ताकि इसके बाद जो बैलेंस शीट बनेगा उस बैलेंस शीट में ये नाम दिखे ही नहीं, क्योंकि नाम दिखेगा तभी झगड़े हो सकते हैं, अदरवाइज क्या झगड़ा। तो मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ पार्टनर्स कितने हैं, एबीसी। आपने यही पढ़ा हुआ है पूरे सेशन में कि आपने क्या करना है, झगड़े खत्म करने हैं। तो जरा मुझे बताओ एबीसी का कैपिटल जो बाय बैलेंस बीडी यानी कि बैलेंस शीट में दिख रहा है वो कितना है जी, ए का 320। आप जानते हैं कि कैपिटल का क्रेडिट बैलेंस होता है। बी का कितना है 1,80,000 और सी का कितना बता रहा है 1,20,000। मेरे बच्चे कैपिटल है, कैपिटल का इंक्रीज जब जब होगा क्रेडिट करेंगे और डिक्रीज हुआ तो डेबिट करेंगे। एक काम करो, ये रिजर्व जो कि हमने three is to two is to one में कमाया था इसको उसी रेशियो में पार्टनर्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर दो। तो आप एक काम कीजिए, by general reserve, by general reserve, इस रिजर्व को हम लोग क्या करते हैं कि पार्टनर्स कैपिटल में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। 120 का अमाउंट थ्री टू वन यानी कि 60,000, 40,000 एंड 20,000। ये हमने क्या किया, three is to two is to one में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सर। अब जो ये लॉसेज है, ये लॉसेज भी आपको इसी रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करना होगा, क्योंकि ये लॉस मेरे बच्चे आज के पहले के हैं, जिसको जिस समय रेशियो हमारे बीच में ये हुआ करता था। तो आप लॉसेज को जब पार्टनर्स कैपिटल में डिस्ट्रीब्यूट करोगे तो पार्टनर्स कैपिटल कम हो जाएगा। ये डेबिट बैलेंस वाला लॉस है 180, रेशियो थ्री टू वन, बताओ कितना हो जाएगा, 90,000, 60,000 और यहाँ पे 30,000 का अमाउंट। बैलेंस शीट में कोई ऐसा एक्सपेंस या कुछ लॉस दिख रहा है जो पहले का है, उसको क्यों छोड़ूं, उसको भी खत्म करो। तो जितने भी लॉसेज है, ये जो आपका deferred revenue expenditure balance sheet में दिख रहा है, ये सब नाम हटाइए। 60,000 है तो आपका 30,000, 30,000, 20,000 और यहाँ पे आपका 10,000, इन सबको हमने क्या क्या हटा दिया। एक झगड़ा खत्म हो गया मेरे बच्चे। एक झगड़ा जो आज तक हमारे बैलेंस शीट में था उसको खत्म कर दिया। ना दूसरा झगड़ा, ये देखो आप, देखो आ, आज तक जो हमारे एसेट्स है वो बैलेंस शीट में कितने दिख रहे हैं, एट, एट लाख रुपीज के।
अगर इन एसेट्स की वैल्यू में कोई चेंज आया है, अगर इन एसेट्स की वैल्यू में कोई चेंज आया, वैल्यू बढ़ गया या घट गया, तो उसका भी घाटा फायदा हमें ही मिलना चाहिए और इसी रेशियो में मिलना चाहिए। यही तो होता है। मान लो ये जो एसेट्स बैलेंस शीट में 8 लैक्स के हैं मेरे बच्चे, अगर कहता है क्वेश्चन कि आज इसकी मार्केट वैल्यू वो आपका मान लो 9 लाख एंड फिफ्टी थाउजेंड की हो चुकी है, मान लो इसकी वैल्यू बढ़ गई है, तो मुझे बताओ 8 लैक्स का जो आपका एसेट्स है अगर उसकी वैल्यू आज 950 हो चुकी है, 9,50,000, तो ये वैल्यू अगर आज तक बढ़ा है, आज, आज तक बढ़ा है, तो इसका भी फायदा किसको मिलना चाहिए सर? अगर वैल्यू आज तक बढ़ा है ना, तो उसका फायदा हम तीनों को इसी रेशियो में मिलना चाहिए, है ना बच्चे? क्योंकि आज तक का जो भी घाटा फायदा है जो बैलेंस शीट में दिख रहा है, चाहे जो आपका यहाँ पे इंप्लाइड है कि 8 लैक्स का एसेट्स 950 का हो गया, कोई एसेट्स बढ़ा होगा कोई घटा होगा, मैं उस पर नहीं जा रहा अभी, तो जो भी फायदा घाटा है वो भी क्या इनको इसी रेशियो में मिलना चाहिए। मेरे बच्चे इस काम को करने के लिए आपने पढ़ा हुआ है कि हम लोग बनाते हैं रिवैल्यूएशन अकाउंट, है ना, रिवैल्यूएशन अकाउंट। आप रिवैल्यूएशन अकाउंट कैसे बनाते हैं? हमने कहा है कि भैया रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाने का बड़ा सिंपल सा तरीका है कि आपको जितने भी फायदे होंगे, फायदे वो सारे फायदे आप यहां लिख देना, और जो भी घाटा होगा उसको आप यहां लिख देना। ये घाटा फायदा एग्जाम में मत लिख देना, ये मैंने आपको समझाने के लिए बताया है कि जितने फायदे होंगे they will be credited to revaluation account, और घाटा तो आपका यहाँ पे। तो 8 लैक्स का एसेट्स अगर 950 का हो गया, 150 से एसेट्स की वैल्यू बढ़ गई, तो एसेट्स की जो वैल्यू बढ़ेगी आप यहां लिखेंगे बाय एसेट्स, है ना। कितने से बढ़ गई जी? 150, मतलब जितना घाटा फायदा होगा हम उसको यहाँ पे क्या करेंगे, रिकॉर्ड कर लेंगे। ये जो लायबिलिटी बैलेंस शीट में 320 का है, अगर इसमें भी कोई चेंज हो, मान लो इस 320 में एक जो क्रेडिटर था मर गया, मान लो मर गया, और वो अब वो पेमेंट आपसे नहीं लेगा, वो पता नहीं मर गया, भाग गया, पागल हो गया, कुछ भी हो गया, लायबिलिटी अब कहता है कि सिर्फ और सिर्फ 3 लाख रुपीज की रह गई। 20,000 का वो जिसको पे करना था वो मर गया, भाग गया, किसी और दुनिया में चला गया, कुछ कर गया, मुझे नहीं फायदा, मुझे उससे मतलब नहीं है, उसके दुख में नहीं जाना, मैं तो बिजनेस की बात करूंगा। तो जो लायबिलिटी मेरे बैलेंस शीट में 320 की थी, अब वो 3 लैक्स ही पे करना होगा, यहां पे फर्म को 20,000 का फायदा होगा। बोलो ना, होगा ना? लायबिलिटी कम हो गया तो नहीं पे करना तो फायदा हो गया। वो घाटे फायदे जितने भी एसेट्स लायबिलिटी में होंगे मैं उसको यहां रिकॉर्ड कर लूंगा। तो बाय लायबिलिटीज, जिनका नाम बताएगा वो नाम लिखेंगे, फिलहाल मैंने नाम नहीं बताया तो फिर लायबिलिटी ही लिख दीजिए जी। कितने से फायदा हुआ? 20 से, ये लीजिए। अगर मान लो लायबिलिटी बढ़ जाती तो मेरे बच्चे घाटे साइड में रिकॉर्ड करते हैं, या एसेट्स की वैल्यू कम हो जाती तो घाटे साइड में रिकॉर्ड करते हैं। ये भी झगड़ा आज हम खत्म करने वाले हैं। हमने कहा कि ठीक है जी, जरा बताओ आज के दिन पे जो हमारे बैलेंस शीट में एसेट्स लायबिलिटी है, जब उनको हमने रिवैल्यू किया तो टोटल फायदा कितना हो गया? 1,70,000।
ये वन लाख सेवेंटी थाउजेंड का जो प्रॉफिट निकल के आया, प्रॉफिट ऑन रिवैल्यूएशन, यहाँ पे तो प्रॉफिट कहा जाएगा और वहां तो लॉस कहा जाएगा। ये प्रॉफिट आपका वन लाख सेवेंटी थाउजेंड का, जरा बताओ किसको मिलेगा, तो आपका एबीसी। अब पता है इसमें थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगा, कैलकुलेशन गलती, मतलब कैलकुलेशन में टाइम बर्बाद नहीं करना चाहता मैं, इसको ना टू नाइन्टी कर देता हूँ। ये जो आपका थ्री ट्वेंटी है, मान लो ये वैल्यू घट के आपका थ्री नाइन्टी का हो, टू नाइन्टी का हो चुका है, है ना। तो ये मैं यहाँ पे टू नाइन्टी ले लेता हूँ, टू नाइन्टी मतलब बस आप समझ रहे हो फिगर, कैलकुलेशन वाला दिक्कत ना हो। ये थर्टी थाउजेंड मैंने कर दिया इसको, तो ये आपका कितना हो गया जी, आपका टोटल फायदा वन लाख एटी थाउजेंड का हो गया। टोटल फायदा आपका यहाँ पे कितने का हो गया, वन लाख एटी थाउजेंड का। तो ये वन लाख एटी थाउजेंड का जो आपका फायदा निकल के आया ऑन रिवोल्यूशन किसको मिलेगा, नो डाउट कि ए बी सी को। किस रेशियो में, ऑब्वियस बात है ये फायदा आज तक का है, तो आज तक का सब कुछ three is to is to one में बच्चे नाइन्टी थाउजेंड आपका, सिक्सटी आपका और यहाँ पे थर्टी। revision भी हम लोग रट थोड़े रहे, हम तो कॉन्सेप्ट पे काम कर रहे हैं, तो नाइन्टी सिक्सटी थर्टी। आप ये काम कीजिए बाय रिवैल्यूएशन अकाउंट, है ना, क्योंकि ये जो फायदा हुआ आपका रिवैल्यूएशन पे, ये पार्टनर्स कैपिटल में ऐड होगा और ऐड के लिए क्रेडिट करना होगा। ऐसे भी इसमें टू पार्टनर्स कैपिटल, तो पार्टनर्स कैपिटल में क्या बाय, और आप ये तो जानते ही हैं कि अगर ये आपका फ्लक्चुएटिंग है तो capital account, capital account, capital account, और अगर फिक्स्ड होता तो करंट अकाउंट, उसके बारे में बात नहीं कर रहा। तो नाइन्टी सिक्सटी थर्टी, तो आओ ना यहाँ पे आपका नाइन्टी थाउजेंड, यहाँ पे आपका सिक्सटी थाउजेंड और यहाँ पे आपका थर्टी थाउजेंड, तो ये भी झगड़े खत्म हो गए। मतलब कितने झगड़े खत्म कर दिए जी, बैलेंस शीट में जो नाम दिख रहे थे जो पहले के थे उनका भी झगड़ा खत्म किया, और ये जो एसेट्स लायबिलिटी बैलेंस शीट में है उनका वैल्यू कुछ इंक्रीज डिक्रीज हुआ, उसमें जो घाटा फायदा हुआ वो भी हमने क्या किया जी आपके बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, वो भी झगड़े खत्म हो गए। इसके बाद अब कुछ खत्म, सब कुछ खत्म हो गया बच्चे, कुछ और झगड़े होंगे जो हम बाद में देखेंगे। अब हमें क्या करना होगा जी, इसको क्लोज करना होगा और क्लोज करके चेक करना होगा कि अब इन सारे झगड़े को सलटाने के बाद टू बैलेंस सीडी, यानी कि अब कैपिटल अकाउंट का बैलेंसिंग फिगर कितना निकल के आ रहा है। आओ ना फटाफट इस चीज को देख ले। मेरा कैलकुलेटर कहाँ है, मेरा कैलकुलेटर कहाँ है, कौन लेके चला गया, यहां पर हुआ है। तो जरा चेक करते हो फटाफट क्या निकल के आएगा, थ्री ट्वेंटी और थ्री एट्टी और ये कितना हो गया ना, आ, कितना नाइन फोर सेवेंटी है ना, फोर लाख सेवेंटी थाउजेंड यहाँ पे फोर सेवेंटी। ये कितना हो गया जी टू ट्वेंटी और ये two eighty, two lakh eighty thousand का अमाउंट यहाँ निकल के आ गया। वन फोर्टी और ये वन सेवेंटी का अमाउंट यहाँ पे निकल के आ गया। यहाँ पे लिखेंगे हम फोर सेवेंटी। अब जरा चेक कीजिए, आउट ऑफ फोर सेवेंटी 120 चला गया। 470 में अगर 120 चला गया तो अमाउंट कितना बच गया, 3,50,000। ये आपका हो गया 3,50,000 का अमाउंट। यहाँ पे आप चेक करेंगे आउट ऑफ 280 कितना चला गया, 80, तो कितना बच गया, 2 लाख रुपीज का अमाउंट, है ना। 280 में से आपको ये देखो कुछ ऐसे समझ लो, 180 पहले से था, रिजर्व में आपको इतना मिला, रिवोल्यूशन फायदा इतना मिला, टोटल 280 हो गया। बट 280 में इतना लॉस भी तो बियर करना है, तो 2 लैक्स का बैलेंस रह जाएगा आपका। आउट ऑफ 170, आउट ऑफ 170 कितना जी, यहाँ पे 40 चला गया, तो 1,30,000 का अब आपका कैपिटल यहाँ पे रह जाएगा। तो रिवोल्यूशन अकाउंट भी हमने बना लिया, पार्टनर्स कैपिटल भी बना लिया। इसके बाद मेरे बच्चे अब हमें क्या करना है, बस एक यही कर देता हूं मैं, बैलेंस शीट अब हमें क्या करना है जी, अपडेट कर देना है। तो ये सारे झगड़े हमने खत्म कर दिए जो हमें दिख रहे हैं। अब एक बन जाएगा आपका बैलेंस शीट, और ये बना रहे हैं हम लोग अपडेटेड। अपडेट मतलब कि जो झगड़े थे उन सबको खत्म करने के बाद। सुनो ना मेरी बात ध्यान से, इस बैलेंस शीट में क्या होगा, जो 8 लैक्स के एसेट्स थे अब उसकी वैल्यू कितनी हो गई, 950। तो जो करंट है उसको लिख दो, क्योंकि अब तो जो इसके चलते घाटे फायदे हुए दे हैव बीन एडजस्टेड, तो एसेट्स आपका 950 का हो गया। आप जानते हैं कि अब ये प्रॉफिट लॉस खत्म हो चुका क्योंकि पार्टनर्स कैपिटल से माइनस हो गया, ये भी खत्म हो गया जो पार्टनर्स कैपिटल से माइनस हो गया, रिजर्व भी खत्म हो गया मेरे बच्चे, पार्टनर्स कैपिटल में जाके ऐड हो चुका है। अब हमारे पास बचा क्या, यहाँ पे कैपिटल। और कैपिटल जरा बताइए कि आपका ए, बी और सी का कितना कितना, ए का कैपिटल अब अपडेटेड कितना हो चुका है, 350, है ना। जो बैलेंस शीट में पहले की चीजें थे सबका झगड़ा खत्म किया। यहाँ पे आपका 2 लाख रुपीज का अमाउंट और वहां पे कितना जी, 130 का अमाउंट, आपका 130 का अमाउंट। टोटल कितना हो गया, 6,80,000 का अमाउंट, 680। इसके बाद लायबिलिटीज जो हमारे पास बैलेंस शीट में पहले 320 का दिख रहा था, अब हमने उसको कितना कर दिया, 290, क्योंकि जो मर गया, जो भाग गया, वो पैसा नहीं मांग रहा है, हम श्योर हैं, तो फिर उसको अब क्यों दिखाएंगे, उसको हटा के उसके फायदे को भी पार्टनर्स कैपिटल में हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। तो आपका कितना निकल के आ जाएगा, आ, कुछ गलती कर दिया मैंने, एसेट्स 150 से बढ़ाया था, एक मिनट यहाँ चेक कर लेता हूँ पहले, कुछ गलती, 1040 यहाँ पे ठीक था, मैंने क्या गलती कर दिया जी, 20,000 का फर्क आ रहा है। मैं एक बार चेक करके बताता हूँ क्या गलती किया। एक सेकंड में गया, एक सेकंड में आया, कुछ गलती किया कैलकुलेशन में, टाइम बर्बाद ना हो इसलिए कर रहा हूँ। ओहो माफ कीजिए, ये सी का कैपिटल बदमाश यहाँ पे 1 लाख रुपए लिखा था मैंने, यहाँ पे पता नहीं एक बीस क्यों लिख दिया, दिस इज 1 लाख का अमाउंट। तो ये आपका 1 लाख रुपीज का अमाउंट था। इससे क्या हुआ कि कैपिटल अब आपका ये आपका 150, 150 या 110 हो गया, वन टेन यानी कि कैपिटल अकाउंट आपका यहाँ पे वन टेन लिखा जाएगा अपडेटेड बैलेंस शीट में, है ना। तो ये कैपिटल आपका वन टेन है आपका, तो सिक्स सिक्सटी आपका हो गया ये, और ये आपका हो गया नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड इधर भी और नाइन फिफ्टी आपका यहाँ भी। तो खत्म हो गई बात, है ना। दो झगड़े तो खत्म हो गए। जो भी रिजर्व, जो भी लॉसेज होगा, हम उन रिजर्व, उन लॉस को खत्म कर देंगे। जो टॉपिक्स टू बी कवर्ड था मेरे बच्चे, इसके अंदर में आप चेक कीजिए मेरे साथ कि एक तो आपका यहाँ पे रिजर्व, ट्रीटमेंट of रिजर्व, तो रिजर्व का क्या ट्रीटमेंट होगा, रिजर्व का क्या ट्रीटमेंट होगा, जितने भी रिजर्व, जितने भी लॉसेज आपको बैलेंस शीट में दिख जाए, जितने भी, उन सबको राइट ऑफ कर देना, हटा देना। किस रेशियो में, ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में। तो रिजर्व का ट्रीटमेंट हमने क्या देखा कि old partners, old partners old ratio में हम इसे क्या करेंगे जी, आपका क्रेडिटेड या डेबिटेड, फायदा है तो अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा, घाटा तो माइनस हो जाएगा। दूसरा कॉन्सेप्ट of रिवैल्यूएशन अकाउंट भी देख लिया, कुछ है नहीं। रिवैल्यूएशन अकाउंट में क्या करना है जी, हमें अपने एसेट्स लायबिलिटी को रिवैल्यू करना मेरे बच्चे। तो रिवैल्यू करने का मतलब क्या, जो अगर एसेट्स इंक्रीज करेगा, यहां पे कब आएगा, अगर कोई एसेट्स इंक्रीज करेगा तो हमें फायदा होगा, इंक्रीज इन एसेट्स, या फिर आपका डिक्रीज इन लायबिलिटी, तो हमें क्या होगा जी, फायदा होगा बिजनेस को, है ना। और यहां पे कब आएगा, या तो एसेट्स आपका एसेट्स की वैल्यू डिक्रीज हो, डिक्रीज इन एसेट्स आपका हो जाए, या फिर इंक्रीज इन आपकी लायबिलिटी हो जाए, इन दोनों ही सिचुएशन में क्या होगा, यहाँ पे तो बात खत्म हो गई। आप समझ लो मेरी बात ना, मैं क्या बता रहा हूँ, इट्स वेरी सिंपल। और हमने ये भी काम खत्म किया। नाउ मैं आपको बताऊं, यहाँ पे ये देखिए, इस कॉन्सेप्ट को समझने के बाद हमने इसका अपडेट किया और बैलेंस शीट भी बना दिया जी, कैसे बनेगा आपका। अब इनसे जुड़े हुई कुछ, कुछ बातें जो आपके बुक में है, मतलब मेरे नोट्स में, हम उसको समझते हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, ठीक है ना। आइए जरा मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं, अ, ये सब कुछ लिखा हुआ है, उसको हम बाद में देख लेंगे। पहले हम एक काम करते हैं, पहले हम आते हैं आपका change in profit ratio, यानी कि जो profit ratio हम उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लें, है ना, कैसे होगा, क्योंकि अब रेशियो चेंज हुआ। अब इन्हीं को मैं डिटेल में थोड़ा समझा रहा हूँ, revision का मतलब ऐसा थोड़े कि अब मैं चला जाऊंगा, थोड़ा सा अच्छा लगेगा ना आपको पढ़ते समय, वो काम करा रहा हूँ। तो आपका सेक्रीफाइसिंग गेनिंग रेशियो सब कैसे निकलता है, मैं वो आपको बताना चाहता हूँ। पहले आप चेक कीजिए मेरे साथ यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन, ये क्वेश्चन आपको यहाँ पे, अ, जो नोट्स है बच्चे नीचे में डिस्क्रिप्शन में, आपको उसको डाउनलोड कर लेना है और वहां से इन चीजों को आपको देखना है, ठीक है ना। थोड़ा सा मैं इसको बड़ा कर दूं, ये देखिए पढ़ेंगे आप क्वेश्चन नंबर वन क्या बता रहा है यहाँ पे। ABC are partners sharing profit losses in the ratio of three is to two is to one. It was decided them by them to share future profit equally. लो, पहले रेशियो आपका three is to two is to one का था और अब आपने डिसाइड किया कि फ्यूचर में हमारा रेशियो क्या होगा जी, इक्वली आपका होगा, इक्वली। तो कहता है कि जरा बताओ कि आपका गेनिंग या सेक्रीफाइसिंग रेशियो क्या होगा, मतलब किस पार्टनर को फायदा होगा और किसको घाटा होगा। इसमें क्या टेंशन करना, इट्स वेरी सिंपल, मैं आपको दिखाता हूं। आओ ना, आप वन का सॉल्यूशन कीजिए मेरे साथ। यहाँ पे वन का सॉल्यूशन करेंगे, लिखिए मेरे साथ वन का सॉल्यूशन। पहले मैं इसको हटा देता हूं, है ना, इसको मैं यहां से हटा देता हूं, ये तो आप समझ गए होंगे। और मैं अब ये करता हूं, ये क्यों बदमाश कहाँ, यही कर देता हूं मैं, कौन टेंशन लेगा उसको। ये लीजिए, आप मेरे साथ करेंगे यहाँ पे सॉल्यूशन of क्वेश्चन नंबर वन। यहाँ पे आप करेंगे सॉल्यूशन of क्वेश्चन नंबर वन। ये देखो आप, हमने पार्टनर्स के नाम लिखे, जरा बताओ क्वेश्चन में पार्टनर्स कौन कौन से हैं, तो A B and C. Fast चलूंगा क्योंकि revision आपका है। ये रहा हमारा ओल्ड रेशियो, ये रहा हमारा न्यू रेशियो। क्वेश्चन में ओल्ड रेशियो आपको बता रहा है that is three is to two is to one. तो मेरे बच्चे three is to two one का मतलब three by six, two by six, one by six, यही मतलब होता है ना कि अगर आपका रेशियो कहता है three is to two is to one, इसका मतलब कि जितना भी प्रॉफिट होगा उस प्रॉफिट को हम लोग सिक्स पार्ट में डिवाइड करेंगे। सारे प्रॉफिट को सिक्स पार्ट में डिवाइड करेंगे, जिसमें आपको थ्री पार्ट, आपको टू पार्ट और आपको वन पार्ट मिलेगा। वो हमने लिख दिया यहाँ पे। फ्यूचर में डिसाइड किया कि भैया रेशियो इक्वली होगा, तीन पार्टनर्स है तो पूरे प्रॉफिट को थ्री पार्ट में डिवाइड किया जाएगा और उसमें से वन पार्ट आप लेंगे, आपका भी वन बाय थ्री और आपका भी वन बाय थ्री, ये आपका न्यू रेशियो होगा, ओल्ड न्यू। अब हमें यहां पे निकालना है, मैं ना आपके लिए निकाल देता हूं गेनिंग रेशियो। मेरे बच्चे यहां पे गेनिंग रेशियो निकाल रहा हूं। गेनिंग रेशियो का मतलब होता है, गेनिंग रेशियो मैं आपके लिए निकाल रहा हूं। गेनिंग का मतलब होता है कि इस रेशियो के चेंज होने से किसने गेन किया, किसको फायदा हुआ। बहुत ध्यान से मेरी बात सुनेंगे, सुनिए मेरी बात। हमें क्या निकालना है जी, मैंने लिखा गेनिंग रेशियो। आप मुझे बताओ कि गेन कब होगा, सोचो पार्टनर्स को गेन कब होगा, जब नया रेशियो बड़ा होगा as compare to old ratio. Common sense है यार, आपके पास पहले फाइव रुपीज मिलते थे, अब पापा ने आपको सिक्स रुपीज दे दिए, तो ही तो आप कहोगे कि मुझे वन रुपी का गेन हुआ, बोलो ना हाँ, यस सर। तो गेनिंग तभी होगा जब न्यू रेशियो आपका ज्यादा होगा, यानी कि न्यू रेशियो न्यू शेयर, मैं शेयर लिख देता हूं, जब न्यू शेयर आपका ज्यादा होगा माइनस ओल्ड शेयर, यानी कि जितना आपको अब मिल रहा है, जिन, जितना आपको अब मिल रहा है, अगर वो ज्यादा होगा तब आपको गेन होगा, है ना, और अगर कम मिल रहा तो फिर घाटा, यानी कि सेक्रीफाइस। हम लोग न्यू गेनिंग रेशियो निकाल रहे हैं। तो गेनिंग का मतलब मेरे बच्चे, अगर ये इसको मैं कॉलम ए बोल दूं और इसको कॉलम बी बोल दूं, तो जरा बताओ गेन कब होगा, कौन जब बड़ा होगा, न्यू, यानी कि बी माइनस ए हमें निकालना है, बी माइनस ए। तो हम लोग क्या करेंगे, ये देखो वन बाई थ्री आपका शेयर अभी है, पहले आप कितना लेते थे three by six, three by six, तो कितना गेन होगा हम यहां चेक कर लेंगे। इनका भी हम लेंगे जी वन बाई थ्री। सर कैसे पता चला कि इनका गेन हो रहा है, अरे देखते हैं ना, वन बाई थ्री माइनस कितना जी two by six, two by six, तो इनका गेन हम पता कर लेंगे। और आपका अभी नया शेयर आपका वन बाई थ्री है माइनस यहाँ पे वन बाई सिक्स, तो आपका गेन क्या होगा वो भी हम पता कर लेंगे। आइए पहले हम इनका देखते हैं। पढ़ाना बचपन में, बचपन में एलसीएम निकालना, थ्री सिक्स का एलसीएम क्या हो गया जी, सिक्स हमने लिखा। तो आप देखो यहाँ पे थ्री सिक्स कितना, टू जा, थ्री टू जा सिक्स, टू इंटू वन टू हो गया, टू माइनस माइनस सिक्स वन जा सिक्स, वन इंटू थ्री थ्री हो गया। लो ये तो आपका आ गया माइनस वन बाई सिक्स। हम लोग गेन निकाल रहे थे, गेनिंग निकाल रहे थे, बट यहाँ पे माइनस में आ गया। कोई बात नहीं, अगर आप गेनिंग निकाल रहे थे बट माइनस में आ गया तो ये इसका मतलब ये गेन नहीं कर रहा, ये आपका सेक्रीफाइस कर रहा है, सेक्रीफाइस कर रहा है। समझ लो मेरी बात। इनका चेक करते हैं, सिक्स आपका आ गया तो थ्री टू जा two into one two minus यहाँ पे कितना टू, ये कितना आ गया zero by six, zero by six. ओह जीरो मतलब ना कोई फायदा ना कोई घाटा, कोई घाटा फायदा नहीं। इनका चेक करते हैं तो आपका सिक्स, आपका सिक्स हो गया यहाँ पे, थ्री टू जा यानी कि टू माइनस वन, ये आ गया आपका one by six, one by six आपका। फिर बच्चे गेनिंग निकाल रहे थे और इनका पॉजिटिव आया, तो इसका मतलब कि आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, गेन कर रहे हो, गेन कर रहे हो आपका, हो गई बात। इसका मतलब कि अगर कोई पूछे कि किसने गेन किया तो आंसर होगा सी ने गेन किया। कितना गेन किया तो वन बाई सिक्स बोलेंगे आप। सेक्रीफाइस किसने किया, क्या यस किसने किया, ए ने किया। कितना सेक्रीफाइस किया, वन बाई सिक्स। सेक्रीफाइस कितना किया तो वन बाई सिक्स, सेक्रीफाइस कितना किया तो वन बाई सिक्स। तो कॉमन सेंस है कि अगर मान लो सिक्स रुपीज है और सिक्स रुपीज पहले हम लोग को जितना मिलता था अब किसी और रेशियो में मिल रहा है, तो किसी को फायदा होगा तो किसी को घाटा भी होगा। और कंफर्म्ड है कि जितना एक को फायदा होगा उतने दूसरे को घाटा भी होगा। तो अगर आपसे पूछे कि जरा बताओ गेनिंग कौन है जी, कौन गेन कर रहा है, तो सी वन बाई सिक्स से खत्म हो गई बात, मिल गए तीन से चार नंबर। एग्जामिनर को अगर मन किया तो ये सौ नंबर में भी क्वेश्चन आ सकता है, ये कौन सी बड़ी बात है, है ना, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा।
तो एग्जाम में वन मार्क्स में आ जाए कि गेनिंग रेशियो बताओ क्या होगा, तो न्यू माइनस ओल्ड। अगर कहता है कोई की जरा बताओ सेक्रीफाइसिंग रेशियो क्या होगा, सेक्रीफाइसिंग, तो आप रटना नहीं, आप कॉमन सेंस लगाओ। कोई सेक्रीफाइस कर रहा है अब, मतलब पहले उसको ज्यादा मिलता था, पहले ज्यादा अब कम, तभी तो सेक्रीफाइस बोलेंगे। तो पहले आपको क्या होता था जी, ज्यादा मिलता था और अब कम मिलता है आपका, है ना। यानी कि ओल्ड में, ओल्ड शेयर, ओल्ड में जो शेयर था उसमें से हम क्या करेंगे, न्यू को माइनस करेंगे तो आपका निकल के आ जाएगा। सर यहाँ पे अगर हम सेक्रीफाइसिंग लिखते तो, तो मेरे बच्चे अगर सेक्रीफाइसिंग लिखते तो ए माइनस बी हो जाता। उस केस में सेक्रीफाइसिंग यानी कि इसका पॉजिटिव आ जाता और फिर इसका निगेटिव आ जाता। तो अगर सेक्रीफाइसिंग निकाल लो और किसी का निगेटिव आ गया तो वो गेन कर रहा है, आंसर तो सेम ही होगा, आपको जैसे करना करने कोई दिक्कत नहीं है। कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सर, मैं इसको बार बार ऊपर नीचे नहीं करना चाहता। मैं ना जल्दी से आपके बुकलेट में आप जो, जो नोट्स आपने डाउनलोड किया उसी को देखिए और क्वेश्चन नंबर टू चेक करेंगे आप। क्वेश्चन नंबर टू फटाफट, मजा आएगा, है ना, revision है, थोड़ा अच्छी तरीके से हम काम कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर टू पे आप आइए, मैं इसको ऊपर हटा देता हूँ। लिख लिया होगा आपने इन सब चीज़ों को, एग्जाम के लिए अच्छी बातें हैं, रिलेवेंट बातें हैं। तो आइए जरा अब हम लोग आते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू के पास। सॉल्यूशन किया जा रहा है of क्वेश्चन नंबर टू। पढ़ेंगे क्या बता रहा है। टू में दो केसेज हैं, तो पहले मैं लिख दूं यहाँ पे case number one, case number one, और पहले मैं उसी फॉर्मेट में काम कर लूं। सर एग्जाम में ऐसा फॉर्मेट कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते? पार्टनर्स यहाँ पे ओल्ड रेशियो और यहाँ पे न्यू रेशियो। अगर आपको गेनिंग निकालना है तो हम यहाँ पे गेन लिख देते हैं, गेन है ना, gaining share, this is old share, old share old ratio कुछ भी लिखिए कोई दिक्कत नहीं। न्यू शेयर आपका, ठीक है ना, ये लीजिए। तो शुरू करते हैं, पढ़ेंगे आप क्वेश्चन नंबर टू का। कहते हैं टू में कि X Y Z are partners sharing profit five three two. मेरे बच्चे
Hello, I am Mansi. I am pursuing CA Foundation.
Hello friends, my name is Umair Raza. I am a CMA final student.
Myself Damini Singh and I am currently pursuing CA Inter with COC.
मैंने class 11th में लोकल ट्यूशन classes लिए थे एंड मेरे कंसेप्ट बहुत पुअर थे।
मैंने एक दिन यूट्यूब पे अ, संतोष सर का वीडियो देखा था जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा
फिर मैंने डिसाइड किया कि मुझे classes उन्हीं से परचेज करना है।
Then I purchased classes from COC Education and scored very good marks.
And वो काफ़ी अच्छी तरीके से पूरे सिलेबस को कवर करते हैं।
For me, COC Education is the one-step solution to clear all my doubts and my concepts.
और thanks to COC के और अब मैं अभी टारगेट कर रहा हूँ के रैंक लाऊं।
Thank you so much Santosh sir, thank you.
Thanks to COC.
ये ओल्ड रेशियो दे रहा है। पार्टनर्स का नाम कहता है कि एक्स है, वाई है एंड जेड है। 532 मतलब five by ten, five by ten, three by ten और यहाँ पे आपका टू बाई टेन, ये आपका यहाँ पे ओल्ड रेशियो है। आगे पढ़ना, कहता है कि कैलकुलेट न्यू Profit Ratio. ओहो, यहाँ पे न्यू रेशियो आपको निकालना है, पिछले वाले क्वेश्चन में न्यू दिया था, यहाँ पे निकालना है। तो फिर बता क्या रहा है, कहता है कि and sacrificing ratio in each of the following cases. क्या बता रहा है जी, केस वन पढ़ना, case one, Z acquires one fifth share from X. लो मेरे बच्चे, ये बता रहा है कि रेशियो चेंज होगा और नए रेशियो में क्या होगा जी कि जो जेड है जितना वो पहले लिया करता था वो तो लेगा ही लेगा, वो और लेगा, और लेगा कितना, वन फिफ्थ। किससे लेगा, एक्स से। ये तो बता रहा है जेड कितना और लेगा, और लेगा मतलब क्या जी, गेन। अरे पांच रुपया पहले आपको मिलता था, छह रुपया अब ले रहे हो तो एक रुपया गेन किया ना। वही ये बता रहा है कि जेड ना वन फिफ्थ और लेगा, और किससे लेगा, एक से लेगा। तो एक काम करो कि जेड वन फिफ्थ लेगा, यानी कि वन बाई फाइव जो है ना, ये इसका गेन हो गया। आपने गेनिंग लिखा था तो हमने यहाँ पे गेन लिख दिया। तो बिना किसी डाउट को अगर वन फिफ्थ आप गेन कर रहे हो तो यानी कि एक्स क्या करेगा, सेक्रीफाइस करेगा, यानी कि मैं इसका क्या लिखूंगा जी, माइनस वन बाई फाइव। अगर आपने गेनिंग यहां लिखा है तो ये पॉजिटिव में, ये निगेटिव में, कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सर। तो ये हमने यहां पे लिख दिया। अब आओ यहां पे हम सॉल्व करते हैं। मुझे बताओ न्यू रेशियो कितना होगा। अगर हमें बताना है कि जेड का हमारा नया शेयर कितना होगा तो देखो जरा, अ, लिख रहा हूं Z, Z new share, new share कितना होगा। मैं नहीं चाहता कि आप फॉर्मूला को रटें, आप समझो ना, देखो कितना सिंपल है, कुछ नहीं लिखना। जेड पहले इतना लिया करता था टू बाई टेन, पहले मेरे बच्चे टू बाई टेन, और वन फिफ्थ उसने गेन कर लिया, मतलब और उसको इतना मिल गया। तो जितना पहले और जितना आपने गेन किया यही मिलके तो आपका नया शेयर होगा। तो यहाँ पे टेन नीचे आ गया, आ, टू, आ, वन टू, और यहाँ पे टू कितना, फोर बाई टेन आपका ये आ गया, फोर बाई टेन है ना। एलसीएम निकालना आप जानते हो, मैं उसके बारे में नहीं बात करूंगा, revision lecture है। तो ये फोर आ गया, तो यानी कि जेड का नया शेयर कितना निकल के आ गया जी, फोर बाई टेन। इसमें क्या दिक्कत है, इट्स वेरी सिंपल। अरे पांच रुपया पहले आपके पास था, एक रुपया और मिल गया तो छह रुपये हो गए, वही काम कर रहे हैं। और अगर मैं एक्स के शेयर की बात करूं ना, क्योंकि एक्स से न्यू शेयर कितना आपका होगा, न्यू शेयर ये आज पता नहीं क्यों ठीक से नहीं लिख रहा बदमाश, न्यू शेयर। तो हम लोग क्या करेंगे, आप खुद सोचो कि पहले एक्स का जो शेयर था, पहले आपका फाइव बाई टेन था, तो जितना पहले उसको मिलता था मैंने उसको लिख दिया फाइव बाई टेन। ये लीजिए आपका फाइव बाई टेन। इस फाइव बाई टेन में से आपने इतना सेक्रीफाइस कर दिया, आपने दे दिया, तो जितना ओल्ड था उसमें से हमने क्या किया जी, वन बाई फाइव दे दिया। तो जरा बताओ अब हमारा शेयर कितना, एलसीएम आ गया टेन, है ना, तो टू, अ, वन जा फाइव और आपका यहाँ पे फाइव टू जा टू, तो फाइव माइनस टू थ्री रह गया आपका, थ्री बाई टेन। यानी कि y का जो नया शेयर है, सॉरी x का जो नया शेयर है मेरे बच्चे, वो आपका आ गया क्या जी, थ्री बाई टेन। तो मैं यहाँ लिख दूंगा थ्री बाई टेन यहाँ पे, ठीक है ना। क्या y ने भी कुछ दिया है क्या? ना, y ने तो कुछ भी नहीं दिया। जितना z को गेन हो रहा है वो कौन दे रहा है जी, x दे रहा है। तो जब y ने कुछ नहीं दिया तो y का शेयर जितना पहले था उतना ही अभी भी रह जाएगा, इसका कोई सेक्रीफाइस गेन हुआ ही नहीं आपका, खत्म होगी बात। तो न्यू रेशियो आपका क्या निकल के आ गया, नया रेशियो, न्यू रेशियो बन गया three is to three is to four, three is to three is to four आपका खत्म, क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अगर आपको ये जानना है कि कहीं हमने गलती तो नहीं किया, चेक कर सकते हो। इन तीनों का मिला के मतलब three plus three plus three it must be equal to denominator, यानी कि टेन आपका। ऑब्वियस बात है, अगर हमने पूरे प्रॉफिट को टेन टुकड़े में डिवाइड किया तो टेन ही तो हम आप लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, ऐड करेंगे तो उसके बराबर निकल के आ जाएगा, काम खत्म हुआ। एग्जाम में क्वेश्चन के लैंग्वेज को आपको पकड़ना पड़ेगा, लैंग्वेज क्या है और कुछ भी नहीं मेरे बच्चे। और जितने टाइप के क्वेश्चन मैंने कई सारे क्वेश्चन class में कराए हुए हैं, जितने टाइप के क्वेश्चन मैंने class में कराए सब आपको देख लेना है, कॉन्सेप्ट यही है। अब मान लो दुनिया वाले आपसे कहते हैं, दुनिया वाले कि भैया आप ना मुझे बता दो, एग्जाम में आएगा कई बार, मेरे एग्जाम में भी आया, आपके भी बता दूं कि जरा बताओ यहाँ पे अगर कोई पूछता है, ओहो ये अगर कोई पूछता है कि जरा मुझे ये बताइए कि आपका, अ, न्यू रेशियो का फॉर्मूला क्या होगा, अगर मान लो कोई या, या कुछ ऐसा न्यू रेशियो छोड़ो, गेनिंग की बात कर लेते हैं, जल्दी से बता दो, अब मैं छोड़ूंगा नहीं तो ये पता नहीं कैसे कैसे चीजें हैं। आइए, अगर कोई कहता है जरा बताओ गेनिंग रेशियो का फॉर्मूला क्या होगा, गेनिंग रेशियो का, तो मेरे बच्चे गेनिंग रेशियो का फॉर्मूला आपका होता है, गेनिंग रेशियो बताइए क्या क्या करेंगे, गेन किया, अच्छा नया वाला ज्यादा होगा तो new minus old, new minus old पे अगर एमसीक्यू आया तो टिक मार्क कर देंगे। अगर कहता है कि सेक्रीफाइसिंग रेशियो बताइए, सेक्रीफाइसिंग रेशियो का फॉर्मूला क्या होगा, तो सेक्रीफाइसिंग में मेरे बच्चे अब आप सेक्रीफाइस कर रहे हो, यानी कि पहले ज्यादा मिलता था, यानी कि ओल्ड माइनस न्यू आपका हो जाएगा, ओल्ड माइनस न्यू। एंड ये क्यों रटू मैं, क्यों रटू, क्यों ना सिंपल से बात समझ लो, काम खत्म हो जाएगा। आओ जरा यहाँ पे सॉल्यूशन करा रहे हैं क्वेश्चन नंबर टू का, case number two, case number two ये क्या बोलता है। तो हमने यहाँ पे नाम लिखा पार्टनर्स का, पार्टनर्स, यहाँ पे आपका ओल्ड रेशियो, यहाँ पे आपका न्यू रेशियो और यहाँ पे आपका, अ, देख लेते हैं क्या निकालना है। केस नंबर टू में इसी क्वेश्चन में आपका पार्टनर्स के नाम तो सेम है जी, एक्स वाई एंड जेड, ये रहा। ओल्ड रेशियो भी आपका सेम है, यानी कि फाइव थ्री टू, तो five by ten, three by ten और यहाँ पे टू बाई टेन, ठीक है ना। न्यू रेशियो हमें इसमें निकालना है। आपको यहाँ पे देखना जी कि उसका क्या गेन या क्या सेक्रीफाइस है। सुनो ना, अब यहाँ पे ध्यान से समझना क्योंकि लैंग्वेज है। कहता है केस टू में Z acquires one fifth share, Z ने वन फिफ्थ गेन किया है। तो मेरे बच्चे अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ गेन का, गेन तो हमने कहा किसने गेन किया जी, जेड ने, और कितना, वन बाई फाइव, ठीक है। ये वन बाई फाइव किसने दिया है, तो एक्स एंड वाई ने। इस बार एक्स वाई दोनों ने दिया है और इक्वली। मेरे बच्चे समझना, ये जो वन फिफ्थ ये गेन कर रहे हैं ना, ये इसका आधा आपने दिया और आधा आपने दिया, तो गेन जरा बताओ, आ, इनका कितना हो जाएगा? आ, सर गेन को सेक्रीफाइस होगा, जब इनको मिला तो ये देंगे ना, माइनस लगा देना। तो आप कहना कि <laughs> ये जो वन बाई फाइव है, वन बाई फाइव इसका हाफ इन्होंने दिया है और ये जो वन बाई फाइव है इसका हाफ आपने दिया है, है ना, दोनों ने आधा आधा, ठीक है ना। और क्योंकि ये दिया है तो ये सेक्रीफाइस है, तो यहाँ पे आप माइनस में लगा देना, क्या जाता है यहाँ, थोड़े माइनस, ये तो मिला इनको, तो आंसर बताइए कितना हो गया, माइनस वन बाई टेन। यहाँ कितना हो गया जी, माइनस वन बाई टेन, और काम खत्म। अब चेक कर सकते हो, इन जितना जितना इन्होंने दिया ना उन दोनों को ऐड करोगे तो इनका गेन निकल के आएगा, क्योंकि हमें पता है कि कोई गेन करेगा तो ये सेक्रीफाइस करेंगे। खत्म हो गई बात। अब आओ जरा न्यू रेशियो निकालते हैं, या तो नीचे लिख लो या फिर यहीं पे, आपकी मर्जी। हमने कहा भैया पहले मैं फाइव बाई टेन लिया करता था, पहले मेरा फाइव बाई टेन था, इसमें से मैंने सेक्रीफाइस कर दिया, दे दिया, कितना दे दिया, इतना दे दिया, तो माइनस वन बाई टेन ये दे दिया, है ना। तो कितना बच गया जी, फोर बाई टेन बच गया। मेरा पहले शेयर थ्री बाई टेन था, मैंने इसमें से कितना दे दिया, वन बाई टेन, इतना दे दिया, तो कितना बच गया आपका, टू बाई टेन बच गया। इसको लिखना कैसे, मैंने क्लास रेगुलर क्लास में आपको बताया हुआ है, revision है, मैं बस कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूं। और आपका पहले टू बाई टेन था और आपने गेन किया प्लस वन बाई फाइव आपका, तो कितना हो गया जी, टेन, और यहाँ पे टू और टू फोर निकल के आ गया। तो यहाँ पे हमारे पास जो न्यू रेशियो निकल के आ गया, नया रेशियो, वो कितना बन गया जी, four two four, four is to two और इज टू फोर आपका, खत्म हो गई बात। ये कौन सी बड़ी बात है। हाँ मैं चेक कर लूं कहीं गलत तो नहीं हुआ। तो ये तीनों का sum that must be equal to ten आपका। ये this is the way to find out new ratio, new ratio आपका। सर ये गेनिंग रेशियो क्यों निकाल रहे हैं, सीख लिया हमने, क्या जाता है इसके अंदर में। हाँ गेनिंग रेशियो क्यों निकाले सर वो बताओ ना, तो हम ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल में इस बात को समझेंगे। पहले आप इसको कॉपी कर लीजिए, आप इसको कॉपी कर लीजिए, फिर मैं अब आपका अगले टॉपिक में प्रोसीड करता हूं। हो गया सर, तो हमने न्यू रेशियो निकालने के बारे में समझ लिया कि कैसे कैसे होगा, क्या क्या मतलब होता है। तो ये देखो हमारा कंप्यूटेशनल रेशियो का revision कर लिया। ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल इसी बात से आपको समझ में आएगा, और ये जो रेशियो निकाला उसका यूज भी आपको यहां पे समझ में आएगा। बिल्कुल ध्यान से मेरी बात सुनना, मैं आपको समझाता हूं ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल को लेकर। ये लीजिए, ओहो, ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल आप लिखेंगे मेरे साथ, यहाँ पे हेडिंग डालिए, हेडिंग डालेंगे आप यहाँ पे ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल। तो मैं यहाँ पे अब लेकर आता हूँ आपके लिए ट्रीटमेंट लिखेंगे यहाँ पे treatment of goodwill, treatment of goodwill, ठीक है। इसको भी हम समझते हैं शॉर्ट में, ये क्या निकल के आता है। देखो इसको समझने के लिए फिर से मैं वही आपका डायग्राम एक बार लेके चलूं, समझना मेरी बात, लिखना बंद करेंगे, थोड़ा स्पीड चलेंगे हम लोग। ये आपका पहले से तीन पार्टनर्स थे ए बी एंड सी, इनके बीच का रेशियो था three is to two is to one का। आज इन्होंने डिसाइड किया कि इसके बाद जो इनके बीच का रेशियो होगा ए बी सी का, वो रेशियो आपका होगा जी one is to one is to one, ठीक है ना। देखो हम लोगों ने पढ़ा हुआ है कि गुडविल का मतलब होता है कि पास्ट में जो आपने एफर्ट डाला, पास्ट में जो आपने एफर्ट डाला, पास्ट में जो मेहनत की थी, उसका फ्यूचर में कितना बेनिफिट निकल के आएगा, उसको हम क्या बोलते हैं, गुडविल, है ना, गुडविल। तो मान लो आज जिस दिन यहाँ पे आपका रेशियो चेंज हुआ, हमने पता किया कि हमारे फर्म की गुडविल कितनी है। अभी गुडविल का मतलब क्या समझना है, गुडविल का मतलब है कि जिस पे हम लोगों ने मेहनत किया था इस रेशियो में, जिस पर जिस कस्टमर को, कस्टमर बेस को क्रिएट करने के लिए, बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए हमने इस रेशियो में मेहनत किया था, लेकिन उसका बेनिफिट जो फ्यूचर में आएगा वो इस रेशियो में हम आपस में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। ये तो बहुत बड़ा डिस्प्यूट का चीज होता है कि भैया जिस पे मेहनत किया इस रेशियो में, और फायदा हम इस रेशियो में लेके जाएंगे। तो डिस्प्यूट्स को खत्म करने के लिए मेरे बच्चे हम लोग क्या करते हैं कि पास्ट में जो हमने मेहनत किया उसका फ्यूचर में जो बेनिफिट आएगा हम उसको वैल्यू करते हैं। मान लो वो वैल्यू आपका वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड है, वन ट्वेंटी पढ़ाया था ना वैल्यूएशन गुडविल में कि पास्ट में जो एफर्ट डाला, मान लो पास्ट में ऑन एन एवरेज में सिक्सटी थाउजेंड कमा रहा था, वो सिक्सटी थाउजेंड मुझे लगता है कि जो पास्ट में मेहनत किया उसके चलते आगे टू इयर्स तक और बेनिफिट देगा, है ना। तो सिक्सटी इंटू टू कितना हो गया, वन ट्वेंटी, उसको हम क्या बोलते हैं, two years purchase price, that is goodwill आपका। तो वही मान लो गुडविल आपका वन ट्वेंटी हो गया।
अभी इस चैप्टर में क्या समझना है, इस 120 का मतलब है ये 1,20,000 का वो बेनिफिट जो अभी हुआ नहीं है लेकिन वो आगे होगा। तो मेरे बच्चे जरा सोचो, जिस 120 पे हमने इस रेशियो में मेहनत किया था और इस रेशियो में विड्रॉ करेंगे, इससे कंपनी को घाटा होगा, माफ कीजिए कुछ पार्टनर को घाटा होगा, कुछ को फायदा होगा। कितना घाटा फायदा मैं आपको दिखा देता हूं। हमने क्या क्या नाम लिखा जी यहाँ पे, ए बी एंड सी, है ना। इसमें जरा बताओ कितना अमाउंट हम लोगों ने, अ, जो पास्ट में मेहनत किया था लेकिन फ्यूचर में जो बेनिफिट के रूप में आएगा वो कितना अमाउंट है, 120। इस 120 को हम लोग क्या करते हैं, ओल्ड पार्टनर्स, इस 120 को ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में हम लोग क्या करते हैं जी, डिस्ट्रीब्यूट क्रेडिट करते हैं। क्रेडिट का मतलब हमने आपको बताया था, क्रेडिट का मतलब कि 120 में हमारी हिस्सेदारी एक्चुअली कितनी कितनी होनी चाहिए, कितनी कितनी होनी चाहिए। तो मेरे बच्चे होना तो इस रेशियो में, क्योंकि हमने मेहनत इस रेशियो में किया था, कितना कितना हो जाएगा, तो सिक्सटी थाउजेंड, सिक्सटी थाउजेंड, यहाँ पे कितना जी 40,000, और यहाँ पे कितना 20,000 यहाँ पे आपका, है ना। तो क्रेडिट करने का मतलब हुआ कि जो 1,20,000 का फायदा जो फ्यूचर में होगा हमारे पास्ट एफर्ट के चलते, उसमें इतनी इतनी हमारी हिस्सेदारी है, हमारा पार्टिसिपेशन है। मतलब अगर रेशियो चेंज ना होता तो इतना इतना पैसा हमें मिलता, लेकिन रेशियो के चेंज होने से फ्यूचर में अब क्या होगा जी, जितने भी हमारे न्यू पार्टनर्स हैं, न्यू पार्टनर्स जितने भी हैं उनके बीच में न्यू रेशियो में ये फायदा डिस्ट्रीब्यूट होगा, जिसको हम क्या करेंगे, डेबिट। ये क्रेडिट डेबिट आपको समझाने के लिए कि मतलब ये जो 120 है वो फ्यूचर में इस रेशियो में आप लेकर जाएंगे, कितना कितना लेकर जाएंगे, 40,000, 40,000 एंड 40,000, इतना इतना लेकर जाएंगे। हमने कहा कि भैया झगड़े ना हो, झगड़े ना हो तो आप एक काम करो, उस झगड़े को खत्म करो, झगड़ा नहीं होना चाहिए। कैसे खत्म करेंगे मैं आपको बताता हूं। मुझे बताओ कि जो मेहनत एबीसी ने किया था इस 120 में उसकी हिस्सेदारी बनती कितनी है, मतलब अगर रेशियो चेंज ना हो तो उसको कितना मिलना चाहिए था, 60,000। अगर ये रेशियो चेंज नहीं होता तो उसको 60 मिलता, लेकिन सिर्फ रेशियो के चेंज होने से अब उसको कितना मिलेगा, 40 मिलेगा। उसको दुख होगा मेरे बच्चे, उसको दुख होगा, क्योंकि जो उसका 60 था अब घट के कितना रह जाएगा, 40, बिना किसी गलत काम के, वो सिर्फ रेशियो के चेंज होने से, जबकि हमारी हिस्सेदारी 60 थी। तो आगे ये ए को दुख ना हो, आगे ए के तरफ से कोई डिस्प्यूट ना हो, इसलिए हम कहते हैं कि देखो जी 60 आपकी हिस्सेदारी बनती है आउट ऑफ इस 120, 60 में से 40 तो आपको मिल ही जाएगा ना जब रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगा। आपको घाटा कितने का होगा, 20,000 का। आपको घाटा कितने का होगा, 20 का। जितना आपको घाटा होगा वो पैसा अभी हम आपके अकाउंट में ऐड कर देते हैं।
अभी दे देते हैं, मतलब हम आपके अकाउंट में क्या करेंगे जी, प्लस का मतलब कि क्रेडिट कर देंगे। तो जितना आपको घाटा होगा उतना हम आपको दे देते हैं आज ही। तो आज आप हमसे 20 ले लो, 40 इस रेशियो में बाद में आपको मिल ही जाएगा, तो टोटल आपका 60 हो गया, टेंशन खत्म हो गया आपका। बी पे आइए, 40 आपको मिलता, 40 ही मिलेगा, आपको तो कोई घाटा फायदा है नहीं, तो इसको छोड़ो जी आपका, ये तो ठीक है। सी को जो मेहनत किया था उसके हिसाब से 20 उसको मिलना चाहिए था, लेकिन रेशियो के चेंज होने से 20 के जगह पे अब उसको 40 मिलेगा, यानी कि 20,000 ज्यादा मिलेगा मेरे बच्चे, इसको फ्यूचर में गेन होगा, ज्यादा मिलेगा। हम कहते हैं भैया बिना मेहनत के आपको फायदा हो जाएगा, उतना पैसा आज दे दो। तो सी से हम क्या करेंगे, 20,000 वो अमाउंट हम यहाँ पे ले लेंगे। अब देखो क्या होगा कि आपको फ्यूचर में कितना मिलेगा, 40 मिलेगा, 40 मिलेगा, 20 हमने अभी आपसे ले लिया, तो अल्टीमेटली आपको कितना शेयर रह जाएगा, 20,000, काम खत्म हो गया। तो ये आपको क्या करना है मेरे बच्चे, ये करना पड़ता है और इसी से एंट्री पास करना होता है। एंट्री क्या, ये देखो ए के अकाउंट को हमें बढ़ाना है, इंक्रीज करना, इनको देना है, तो एंट्री होता है to A's capital account, to A's capital account. और कौन देगा, सी। सी के अकाउंट से आज माइनस हो रहा है, तो सीज कैपिटल अकाउंट हम डेबिट कर देंगे, क्योंकि अकाउंट से माइनस होना यानी कि आपका डेबिट करना कितना, 20,000, 20,000 एंड 20,000, एंट्री कंप्लीट हो गया। इसी एंट्री को हम लोग क्या बोलते हैं, एडजस्टमेंट एंट्री। इसको हम क्या बोलते हैं जी, एडजस्टमेंट एंट्री। आपके एग्जाम में बोल देगा पास एडजस्टमेंट एंट्री, तो ये करेंगे, या कह दे कि पास टेबल एंट्री, तो मेरे बच्चे टेबल एंट्री भी इसी को कहा जाता है। टेबल एंट्री के मतलब कि आपको क्या घाटा फायदा हुआ वो दिखा दो, कैसे लेके जाएंगे और उससे एंट्री पास कर दो। तो एग्जाम में कुछ भी बोलेगा मीनिंग सेम है ना। मुद्दे पे आता हूं, ये बात तो हमने समझ लिया, लेकिन क्या एग्जाम में हमेशा ये टेबल बनाएंगे? रिक्वायरमेंट नहीं है। एग्जाम में क्या करना है मैं आपको बता देता हूं। ये देखो आप, नजर यहां, नजर यहां, नजर यहां। आप मुझे बताओ, ए को पहले 60 शेयर बनता था, अब उसको 40 मिलेगा because of change in ratio. तो आप बताओ ए को फ्यूचर में गेन होगा कि लॉस होगा? आप बताओ ए फ्यूचर में गेन करेगा कि सेक्रीफाइस करेगा? सेक्रीफाइस करेगा। सेक्रीफाइस ही तो हुआ, जहां 60 था अब मुझे 40 मिलेगा फ्यूचर में, तो मैं तो सेक्रीफाइस करूंगा। तो मेरे बच्चे जो सेक्रीफाइस करेंगे ना, ये आपका सेक्रीफाइसिंग पार्टनर है, ये आपका सेक्रीफाइसिंग पार्टनर है, ये पार्टनर सेक्रीफाइस करेगा फ्यूचर में। तो जो फ्यूचर में सेक्रीफाइस करेगा उसको हम आज उतना दे देंगे, और ये फ्यूचर में आपका गेन करेगा, ये फ्यूचर में आपका गेन करेगा मेरे बच्चे, ये गेनिंग पार्टनर है। आप देख सकते हैं कि जहां पे हमारा 20 था, अब रेशियो के चेंज होने से हमें 40 मिलेगा, मतलब मैं गेन करूंगा, तो पक्का आप गेनिंग पार्टनर है। तो पता है एंट्री क्या बन गया, एंट्री बन गया, इसको हम क्या बोलेंगे जी, सेक्रीफाइसिंग पार्टनर, माफ कीजिए गेनिंग पार्टनर, गेनिंग ना, जो गेन कर रहा है, ये देखो आप, मैं आपको पहले बता दूं, यहां देखिए जो गेन कर रहा है ना उसके अकाउंट से हम क्या कर रहे हैं, माइनस कर रहे हैं। तो एंट्री बन गया gaining partner, gaining partner, partner account debited to, किसको दे देंगे जी, जो पार्टनर सेक्रीफाइस करेगा। तो revision सेक्रीफाइसिंग पार्टनर, revision में ध्यान में क्या रखेंगे, जो फ्यूचर में गेन करेगा आज उसके अकाउंट से उतने पैसे ले लेंगे, डेबिट कर देंगे क्योंकि उनके अकाउंट से माइनस करना है। जो फ्यूचर में सेक्रीफाइस करेगा, जिसको घाटा होगा, उसको आज उतना दे देंगे ताकि ये भी बेचारा हंसते रहे, खिलखिलाते रहे, कोई दिक्कत ना हो। तो एंट्री क्या बन जाएगा, गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग। समझे मेरी बात ना? और इन्हीं बातों को एक बार क्वेश्चन में देख लेते हैं फटाफट कैसे किया जाएगा। आइए जरा क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं बच्चे अकाउंटिंग ट्रीटमेंट के अंदर में। थर्ड क्वेश्चन, इसको आपको नोट डाउन करना तो कर लीजिए, ये बातें सब समझने के लिए है, एग्जाम में इतना काम नहीं करना, फटाफट रेशियो निकाल के हम उस एंट्री को पास कर देंगे। कैसे मैं आपको दिखाता हूं, ये लीजिए, ये तो कॉन्सेप्ट था यहाँ पे, मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ question number three, solution of question number three पढ़ेंगे आप। सुनो ना, सुनो ना मेरी बात, मेरी बात सुनो ना, आपको मेरी बातें समझ में आ रही ना, मत एक्सपेक्ट करना कि एक एक कॉन्सेप्ट में समझाऊंगा, सब आपको रेगुलर बैच में करा चुका हूं। आज revision का समय है मेरे बच्चे, फटाफट revision करो ना, डेढ़ दो घंटे में हम खत्म करते हैं, है ना। ऐसे हम लोग ये बारह तेरह classes की थी इसके अंदर में, फटाफट पढ़ेंगे। कहता है कि A B share profit losses in the ratio of three is to two, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन में कहता है कि भैया ये देखो रेशियो इनका पहले से ए और बी दो पार्टनर हैं और इनका रेशियो कहता है कि थ्री इज टू टू का है। कहता है आगे पढ़ना, with effect from first April 2021 they agreed to share profit equally. कहता है कि आज के बाद, आज के बाद जो पार्टनर है ए और बी वो रेशियो क्या रखेंगे, इक्वली रखेंगे आपका वन इज टू वन। तो मेरे बच्चे पास्ट में जो हमने मेहनत किया था थ्री इज टू टू में, उसका जितना फ्यूचर में बेनिफिट आएगा जिसको हम वन इज टू वन में डिवाइड करेंगे वो कितना है, जिसको हम नाम क्या देते हैं, गुडविल। चेक करते हैं एक बार, कहता है कि फर्म की गुडविल थर्टी थाउजेंड है मेरे बच्चे, थर्टी थाउजेंड, तो थर्टी थाउजेंड इसकी वैल्यू है, मतलब ये थर्टी थाउजेंड वो अमाउंट है जो हमने पास्ट में मेहनत किया था बट उसका फ्यूचर में बेनिफिट हम इक्वली लेकर जाएंगे। फटाफट काम करता हूं मैं, वो टेबल एंट्री नहीं करने वाला, मैं फटाफट क्या करूंगा जी, एग्जाम में सॉल्यूशन में मैं कंप्यूट करूंगा कंप्यूटेशन of, कंप्यूटेशन of गेनिंग, साथ साथ करेंगे ऑब्लिक सेक्रीफाइसिंग रेशियो, किसने कितना गेन किया कितना सेक्रीफाइस किया मैं उसको निकाल लूंगा। पार्टनर का नाम, old ratio, new ratio and gaining, gaining. अब ओल्ड शेयर है ये, old share, new share है ना, और गेनिंग शेयर। तो मैं शुरू करता हूं। पार्टनर्स के नाम A and B, old ratio three by five and two by five. Ratio अब क्या हो जाएगा जी, one by two, one by two. मेरे प्यारे बच्चे, अगर आप गेनिंग निकाल रहे हैं तो आपका दिमाग करे गेन तभी होगा जब न्यू रेशियो ज्यादा होगा, तब तो गेन किया चेंज होने से, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, न्यू माइनस ओल्ड। आइए निकालते हैं न्यू रेशियो और गेनिंग रेशियो। न्यू कितना है, one by two, one by two minus three by five, तो क्या आ जाएगा जी, टू फाइव का एलसीएम टेन हो गया, फाइव जा फाइव, टू जा सिक्स, माइनस वन आ गया। ओहो, हम लोग गेनिंग निकाल रहे थे लेकिन माइनस में आ गया, इसका मतलब कि ये गेन नहीं कर रहा, ये आपका सेक्रीफाइस कर रहा है, ये सेक्रीफाइस कर रहा है मेरे बच्चे, ठीक है। जब वो सेक्रीफाइस तो ये गेन कर रहा होगा और इतना ही गेन कर रहा होगा। फिर भी मैं आपको दिखा देता हूं, new minus old, one by two minus two by five, तो आप यहां देखेंगे तो आपका टेन, यानी कि आपका आ गया वन, वन बाई टेन आपका यहाँ पे, ठीक है ना, ये आ गया वन बाई टेन। ये देखो आप, वन बाई टेन मतलब ये गेन कर रहा है, ये गेन करेगा। तो अब हमें इसको निकालना, वो फटाफट एंट्री करना, वो कहता है भैया एंट्री करो, तो लो मैं आपको दिखाता हूं यहाँ पे जर्नल एंट्री है ना, गुडविल का क्या होगा, क्या करेंगे, जो गेन करेगा फ्यूचर में, जो गेन करेगा वो देगा मेरे बच्चे। अगर फ्यूचर में आपको जितना गेन होगा आज उतना दे दो, हिसाब बराबर। तो गेन कौन कर रहा है, बी। बी के अकाउंट से पैसे निकाल लूंगा, बीज कैपिटल अकाउंट अगर फ्लक्चुएटिंग है तो, और अगर फिक्स्ड है तो बीज करंट अकाउंट, बी के अकाउंट से निकाल लेंगे। और ये पैसा किसको देंगे जी, जो सेक्रीफाइस करेगा, क्योंकि जितना इसको आगे घाटा होगा आज उतना दे दो ताकि वो कंपनसेट हो जाए, झगड़े खत्म हो जाए, यानी कि टू एज कैपिटल अकाउंट। तो हमने बोला to A's capital account, A's capital account. लीजिए काम खत्म हो गया। कौन कितना कितना गेन करेगा वो भी देख लेते हैं। अरे जो टोटल गुडविल जो है ना थर्टी थाउजेंड, ये किसका है, फर्म की गुडविल, मतलब टोटल गुडविल आपका है। इसमें से बी के अकाउंट से कितना लूंगा, जितना वो गेन कर रहा है, मतलब वन बाई टेन। जितना गेन करेंगे वही तो आप सिर्फ दोगे, सारा थोड़े दे दोगे जी। इस थर्टी थाउजेंड में से जितना फ्यूचर में आप गेन करोगे वो दे दो। तो थर्टी थाउजेंड का गेनिंग शेयर, यानी कितना गेन कर रहे हो, वन बाई टेन आपका, वन बाई टेन, ये कितना हो गया आपका थ्री थाउजेंड। और ये थ्री थाउजेंड इनको मिल जाएगा, इनको थ्री थाउजेंड। आप चेक कर लो इसका, ये जो सेक्रीफाइस कर रहा है तो थर्टी का इसका भी कितना वन बाई टेन, तो आपका क्या हो गया सेम आ जाएगा थ्री थाउजेंड। तो यहाँ पे being, being गुडविल एडजस्टेड, हमने गुडविल को क्या किया, यहाँ पे एडजस्ट कर दिया इनके अकाउंट में, खत्म हो गई बात। ये तो करते हैं। अगर आप कहते हो कि सर ये जरा एक बार पहली बार क्योंकि revision है ठीक है, बट वो जो आपने किया था टेबल उसके हिसाब से समझा दो, तो ये लो आप, ये समझाने के लिए नीचे लिख रहा हूं बस। आपको बोलना है कि भैया ये थर्टी थाउजेंड किस रेशियो में कमाया था, किसने किसने, तो ये ओल्ड पार्टनर्स ने मेहनत किया था इन their old ratio. जिस रेशियो में आपका मेहनत था उस रेशियो में क्रेडिट कीजिए। तो थर्टी को थ्री टू टू यानी कि एटीन थाउजेंड और यहां पे ट्वेल्व थाउजेंड, ट्वेल्व थाउजेंड। रेशियो के चेंज होने से ये कौन लेके जाएगा अब आगे, न्यू पार्टनर्स। किस रेशियो में ले, लेकर जाएंगे, न्यू रेशियो में। तो जिस रेशियो में लेकर जाएंगे हम उसमें डेबिट कर देते हैं, यानी कि वन इस टू वन। तो थर्टी में आपका कितना फिफ्टीन, आपका कितना फिफ्टीन, है ना। समझने के लिए एक बार, है ना, आप कहना कि भैया देखो ना आपका हिस्सा एटीन थाउजेंड था, है ना, मेहनत जो किया था वो एटीन का, लेकिन फ्यूचर में आपको सिर्फ फिफ्टीन मिलेगा, तो थ्री थाउजेंड का आपको लॉस होगा, वो थ्री थाउजेंड आज मैं आपको दे देता हूं, यानी कि इनके अकाउंट में हमें थ्री थाउजेंड क्या करना होगा जी, ऐड करना होगा एक अकाउंट में। देखो वही चीज निकल के आ रहा है। और आपका हिस्सा ट्वेल्व था लेकिन फिफ्टीन मिलेगा, आपको थ्री थाउजेंड का फायदा होगा, तो जितना फायदा होगा उतना आज दे दो ताकि झगड़े खत्म हो जाए, आपसे लेकर इनको दे दूंगा, डिस्प्यूट्स रहेगा नहीं, वही एंट्री निकल के आया। तो इन शॉर्ट ये हो क्या रहा है आपका, गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग, जो गेन करेगा वो देगा और जो सेक्रीफाइस करेगा उसको मिलेगा। बात इतनी सी है, गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग। कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सर, फिर से नहीं सर, पक्का ये सर, खत्म हो गया। अब इससे कुछ है नहीं पढ़ाने के लिए, फिर भी एक क्वेश्चन आता है गुडविल को, गुडविल बुक में अपीयर है तो क्या करेंगे, थोड़ा सा वो भी समझ लेते हैं, है ना। गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग आप याद रखेंगे। आइए जरा फोर्थ क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन एक बार देख लो, मैंने यहाँ पे दो केसेज रखे हैं एग्जाम के लिए। कहता है कि ABC at present share profit loss five three two. मेरे बच्चे फोर्थ में कहता है कि पहले से तीन पार्टनर हैं ए बी सी और इनका ratio four is to three is to two का है, ठीक है। कहता है कि इसके बाद अब इनके बीच का रेशियो चेंज हो जाएगा, यानी कि A B C, A B C और नया रेशियो क्या बता रहा है, कहता है कि जो नया रेशियो होगा वो आपका अब इक्वली होगा। तो थ्री पार्टनर्स में अगर इक्वली करना है तो one is to one is to one, अगर दो पार्टनर में तो वन इज टू वन, तीन में तो वन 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 आपका, ठीक है ना, ये नया हो जाएगा। कहता है कि गुडविल of the firm आज वैल्यू किया नाइन्टी थाउजेंड। मेरे बच्चे आज नाइन्टी थाउजेंड वैल्यू करने का मतलब कि हमने एस्टिमेट लगाया कि पास्ट में जो मेहनत किया उसका फ्यूचर में कितना बेनिफिट मिलेगा, तो कितना हो गया नाइन्टी थाउजेंड, नब्बे हजार रुपये। Show journal entries under each of the following alternative. क्या केस वन, केस वन में कहता है, केस वन में आपका कि no goodwill, no goodwill appears, In balance sheet. मेरे बच्चे इसका मतलब सुन लो, इसका मतलब, इसका मतलब कि जब हमारे बीच में ये रेशियो चला करता था उस समय जो हम लोगों ने बैलेंस शीट पहले से बनाया था, पहले से जो बैलेंस शीट बनाया था, कौन से बैलेंस शीट की बात कर रहे हो सर? मैं इस बैलेंस शीट की बात कर रहा हूं, इस बैलेंस शीट की। ये देखो आप, कहां चला गया वो, वो मैंने बैलेंस शीट कहां चला गया जो स्टार्टिंग वाला, ये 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 देखो, जो पहले से आपके पास ये बैलेंस शीट था ना, ये वाला बैलेंस शीट जो पहले से था, इसमें कोई गुडविल नहीं है। दिख रहा है कहीं पे गुडविल आपका? नहीं दिख रहा है, तो ठीक है। जब गुडविल पहले से नहीं है तो फिर कोई दिक्कत नहीं, जो हम काम कर रहे हैं वही करते चले जाएंगे। मतलब सर, मतलब ये हुआ कि अगर पहले से गुडविल आपका बैलेंस शीट में नहीं है, कहां गया वो, ये दिखता क्यों, ये, ये रहा आपका। जब गुडविल पहले से अगर आपके बैलेंस शीट में नहीं है तो हम क्या करेंगे? सिंपल बात, बैलेंस शीट में पहले से कोई गुडविल नहीं है, चाहिए भी नहीं। आज गुडविल कितना, 90 ना, हम उसका एंट्री करेंगे। कैसे एंट्री करेंगे जी? तो गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग, और इसके लिए पहले partners old share new share and gaining share, है ना, गेनिंग शेयर। आप यहां सेक्रीफाइसिंग में लिख सकते हो, तो फिर जिसका नेगेटिव आएगा गेन हो जाएगा। तो पार्टनर्स का नाम A B and C, old ratio four by nine, three by nine and two by nine आपका। आगे one by three, one by three और यहाँ पे वन बाई थ्री आपका। तो गेनिंग रेशियो हमारा कितना हो जाएगा जी? गेनिंग कब होगा? जब न्यू माइनस ओल्ड होगा, है ना बच्चे, नया ज्यादा। तो one by three minus four by nine, बताइए कितना, नाइन आ गया, थ्री थ्री जा थ्री वन जा, ये माइनस वन आ गया। ओहो, मतलब ये सेक्रीफाइस कर रहा है, मतलब ये सेक्रीफाइस कर रहा है। इनका न्यू माइनस ओल्ड, तो मेरे बच्चे one by three minus three by nine, ये तो जीरो बाई नाइन आ गया, मतलब नो सेक्रीफाइस नो गेन। और इनका one by three minus two by nine आ गया, तो ये कितना आ गया, वन बाई नाइन, ये आ गया आपका वन बाई नाइन। तो इसका पॉजिटिव आया, मतलब गेन किया। तो हमारा एंट्री क्या हो जाएगा? एंट्री हो जाएगा यहाँ पे फोर्थ के केस वन के अंदर में, फोर्थ का केस वन के अंदर में कि गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग, देखो गेन कौन कर रहा है, सी। तो C's capital account debited and to A's capital account, C to A आपका कितने का आपका हो जाएगा जी? तो पूरे फर्म की गुडविल 90,000 है। इस 90 में से जितना आप गेन करोगे, कितना गेन कर रहे हैं? One by nine, one by nine, तो कितना हो गया? 10,000, है ना, 10,000, 10,000 खत्म हो गया। अगर ये कॉन्सेप्ट समझ में आता है, ऑब्वियस बात है, मैंने इतनी मेहनत की है रेगुलर class के अंदर में बहुत अच्छी तरीके से, तो फिर आप जानते हैं कि गुडविल का ट्रीटमेंट आपके लिए कितना सिंपल होते चला जाता है, ठीक है ना। गुडविल के ट्रीटमेंट में एक छोटा सा चेंज है मेरे बच्चे, वो भी मैं लेके चलूंगा हर एक चैप्टर के अंदर में, आपको ध्यान से सारे lecture सुनने पड़ेंगे जो आपको एग्जाम में इस पर अप्लाई करना है। तो इस बार या ऑनवर्ड, तो ये हमारा हो गया case 1। Now come to case number 2। Case number 2 में कहता है कि यहां पे goodwill appears in the book at 120। समझो मेरी बात, इसका मतलब कि जिस दिन आप यहां पे रेशियो चेंज कर रहे हो उसके पहले जो बैलेंस शीट है वहां पे गुडविल पहले से आपका 120 दिख रहा है, 1,20,000। अरे अब क्या करेंगे मेरे बच्चे, गुडविल की आज की वैल्यू बताओ कितना है, 90, 90 है ना, और पहले से गुडविल कितना दिख रहा है, 120 आपका। अब मैं क्या करूं, देखो अगर बैलेंस शीट में पहले से कोई गुडविल है ना, आप उसको हटा देना। अगर कोई पहले से गुडविल है तो उसको हटा देना। सर क्यों, अभी बताता हूं, लेकिन आपको हटाना होगा। अगर इसको हटाना है तो मुझे किस रेशियो में, कॉमन सेंस है कि आज के पहले जो भी कुछ बैलेंस शीट में है अगर उसको हटा रहे हो, यानी कि जो घाटा फायदा होगा वो ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में। तो मेरे बच्चे आपका A capital account debit, B's capital account debit, C's capital account debit to आप यहां पे क्या बोलेंगे, गुडविल। यानी कि अगर पहले से आपके बैलेंस शीट में कोई गुडविल है उसको हटा दो पहले 1,20,000। और किस रेशियो में, ये हटाना हमेशा ओल्ड पार्टनर्स में होगा, ओल्ड पार्टनर्स में इन देयर ओल्ड रेशियो, मतलब जिस रेशियो में पहले से आपका था। यहाँ सेक्रीफाइसिंग गेनिंग का चक्कर नहीं है मेरे बच्चे, आपको पता है ना कि आज तक जो भी बैलेंस शीट में आपके पास है, रिजर्व हो गया, लॉसेज हो गया, आपका डिफर्ड रेवेन्यू हो गया, कोई भी चीज अगर हमें बैलेंस शीट से आज तक में से हटाना या लाना है, मतलब पार्टनर हटाना है कुछ भी, तो हम क्या करते हैं हमेशा ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में, जैसे रिजर्व ये सबका किया था वही काम करेंगे। तो इनको हटा देंगे और ओल्ड रेशियो 432 कितना हो जाएगा, अ, 120 इंटू 4, ये आ गया आपका 53,333, है ना। उसके बाद आपका 120 डिवाइड बाय नाइन इंटू आपका थ्री, ये आ गया फोर्टी थाउजेंड, ये आ गया फोर्टी थाउजेंड। और आपका डिवाइड बाय थ्री इंटू टू, ये हो गया twenty six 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 seven, twenty six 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 seven. तो जब भी गुडविल का ट्रीटमेंट बोले करने के लिए, पहले से बैलेंस शीट में जो भी गुडविल होगी बच्चे, पहले उसको हटाना पड़ेगा। सर ऐसा क्यों? कॉमन सेंस है। गुडविल आपका वन ट्वेंटी प्लस नाइन्टी नहीं है, गुडविल आज सिर्फ नाइन्टी थाउजेंड का है। तो जो भी गुडविल पहले से पहले उसको खत्म करो, हटा दो, जिसके बीच में, बीच में आपने दिखाया था नो डाउट कि गुडविल यहाँ पे है तो उतना पार्टनर्स कैपिटल में भी दिख रहा होगा, हम उसको पहले हटा देंगे और फिर अपना नॉर्मल ट्रीटमेंट, क्योंकि इस एंट्री को पास करने के बाद ना अब गुडविल खत्म हो गया, अब अपीयर नहीं है। तो सेकेंड एंट्री जो पास करेंगे वो क्या, ये सेम एंट्री यहाँ पे रिपीट हो जाएगा। मतलब कि अगर क्वेश्चन कहता है कि गुडविल बैलेंस शीट में अपीयर है पहले से, पहले उसको हटा दीजिए और फिर आपको ये एंट्री पास करना होगा गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग। खत्म होगी बात। कोई डाउट इसके अंदर में? नहीं सर। उह, आप इसको कॉपी कर लो, फिर मैं अब आगे बढ़ना चाहता हूँ, आगे बढ़ना चाहता हूँ और हम लोग अब आगे के कॉन्सेप्ट पे आपके साथ बढ़ना चाहेंगे, आगे के कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो दो कॉन्सेप्ट खत्म किया हमने, दो क्या सारे कॉन्सेप्ट खत्म हो गए। वो रिजर्व का डिस्ट्रीब्यूशन, आपका बैलेंस शीट का अपडेशन सब तो बता दिया, फिर भी थोड़ा सा जो टिपिकल वाले पॉइंट्स हैं उनको भी एक बार लेके चलता हूं मैं, है ना। मैं इसको ऊपर करता हूँ, इसको, इसको लिख लिया आप लोगों ने, यस सर। तो यहाँ पे हम इसको लेके चलें और अगला कॉन्सेप्ट आते हैं जी, अगला कॉन्सेप्ट, और कॉन्सेप्ट है आपका treatment of reserve, treatment, treatment of reserve accumulated losses, मतलब जो लॉस बैलेंस शीट में एक्सपेंसेस दिख रहे हैं आपका, उनका क्या करेंगे, क्या करेंगे? कहते हैं कि देखो जी, इसमें दो बातें होंगी, एग्जाम में क्वेश्चन दो तरीके से बनता है। या तो कहेगा number A, if question, question is silent, बिल्कुल साइलेंट है, वो कुछ नहीं बोलता कि इन रिजर्व का इन सब का क्या करें, तो पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। या फिर क्वेश्चन कहेगा नंबर बी कि firm decided decided not to
Hello, I am Mansi. I am pursuing CA Foundation.
Hello friends, my name is Umair Raza. I am a CMA final student.
Myself Damini Singh and I am currently pursuing CA Inter with COC.
मैंने class 11th में लोकल ट्यूशन classes लिए थे एंड मेरे कंसेप्ट बहुत पुअर थे।
मैंने एक दिन यूट्यूब पे अ, santosh सर का वीडियो देखा था जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा
फिर मैंने डिसाइड किया कि मुझे classes उन्हीं से परचेज करना है।
Then I purchased classes from COC Education and scored very good marks.
And uh, वो काफ़ी अच्छी तरीके से पूरे सिलेबस को कवर करते हैं।
For me, COC Education is the one-step solution to clear all my doubts and my concepts.
और thanks to COC के और अब मैं अभी टारगेट कर रहा हूँ के रैंक लाऊं।
Thank you so much Santosh sir, thank you.
Thanks to COC.
show, not to show them in, in balance sheet, in balance sheet. मेरे बच्चे ये बात कहेगा कि भैया अब फ्यूचर में हम जो बैलेंस शीट बनाएंगे उसमें नहीं शो करना, चाहे क्वेश्चन साइलेंट हो जाए, चाहे आपको बोले कि बैलेंस शीट में शो नहीं करना है, उस केस में हम क्या करेंगे जी, दोनों ही केस में कि ऑल रिजर्व्स, जितने भी रिजर्व्स हैं ऑब्लिक फिक्टिशियस एसेट्स, मतलब लो आपके जो एक्सपेंसेस जो बैलेंस शीट में दिख रहे हैं एसेट्स, क्या लिख दिया मैंने, एसेट्स बोलना था, फिक्टिशियस एसेट्स, या फिर जो लॉसेज हैं बैलेंस शीट में, losses will be, will be distributed, distributed among partners, among partners, among partners in their, कौन से रेशियो में, in their old profit ratio, old profit ratio है ना बच्चे, हम इसको क्या करेंगे, ओल्ड रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। या फिर क्वेश्चन आपको कहेगा यहां पे कि सच रिजर्व्स, सच रिजर्व्स या फिर लॉसेज या फिर वो fictitious assets, assets will continue, continue to appear in balance sheet. यहां बैलेंस शीट का मतलब हो गया अपडेटेड बैलेंस शीट। सर ये क्या है, पढ़ा है हम लोगों ने, revision कर रहे हो, ऐसे क्यों पूछ रहे हो आप? ये दो केसेस निकल के आते हैं। ये केस तो आपने सीख लिया, स्टार्टिंग हमने यहीं से किया था। अगर इनके बारे में रिजर्व हो जाए, फिक्टिशियस लॉसेज हो जाए, या फिर आपके फिक्टिशियस एसेट्स हो जाए, <coughs> मतलब कोई ऐसे एक्सपेंस जो बैलेंस शीट में दिख रहे हैं अभी तक प्रॉफिट लॉस से माइनस नहीं किया। बिल्कुल क्वेश्चन कुछ ना बोले, चाहे वो कहता है कि बैलेंस शीट में नहीं दिखाना तो हम नहीं दिखाएंगे, ऐसे भी नहीं दिखाते उनको, तो हम पार्टनर्स कैपिटल में प्लस माइनस करके खत्म कर देते हैं। सर ये होगा तो क्या करेंगे, क्वेश्चन से पढ़ेंगे। आइए जरा मेरे साथ, आप पांचवें क्वेश्चन को देखो, फिफ्थ क्वेश्चन को फटाफट देखेंगे। कहता है कि X Y Z are partners sharing profit loss in the ratio 532, they decided to share future profit losses in the ratio 235। अच्छा, पहले 532 था, अब three, uh, 235 with effect from ये। Following items appear in the balance sheet as on 30, पुराने बैलेंस शीट में, अ, यहाँ पे 31 मार्च 2021 है, मतलब पुराने बैलेंस शीट में ये सारे रिजर्व आपको दिख रहे हैं। कौन कौन से हैं? जनरल रिजर्व है, एडवर्टीजमेंट सस्पेंस, ये लॉस है मेरे बच्चे, वो एडवर्टीजमेंट जो हैवी हम पहले खर्च कर चुके हैं बट अभी तक प्रॉफिट लॉस से माइनस नहीं किए, उनको ये बोलते हैं। कंटिजेंसी रिजर्व, रिजर्व है, प्रॉफिट लॉस का क्रेडिट बैलेंस, प्रॉफिट लॉस का क्रेडिट मतलब कि प्रॉफिट है, डेबिट का मतलब लॉस है। बोलता है कि आप इसकी एंट्री करें। मुझे क्वेश्चन को पढ़ के बताओ, कहीं पर ये बोल रहा है क्या कि अब फ्यूचर में जो बैलेंस शीट बनेगा, मतलब अपडेटेड बैलेंस शीट, उसमें ये अपीयर करेंगे कि नहीं करेंगे? क्या क्वेश्चन कहीं पे बोल रहा है? नहीं बोल रहा है। अगर ये नहीं बोलता तो इन सबको क्या करो, आप पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दो in their old partners old ratio. कैसे, मैं आपको दिखाता हूं। मतलब ये यहां चला गया। तो जब कुछ ना बोले, याद रखना पुराने बैलेंस शीट में है, वो तो ऑब्वियस बात है पुराने में है, लेकिन न्यू में अपीयर करेगा कि नहीं करेगा हम उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो फिफ्थ क्वेश्चन का देखो आंसर क्या होगा। अगर क्वेश्चन कुछ ना बोले, यहां पे आप हो गए साइलेंट है, या बोले कि हमें नहीं दिखाना, तो इन सबको हटा देंगे। जनरल रिजर्व अगर हटेगा तो डेबिट हो गया, जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिटेड है ना, क्योंकि अब रिजर्व हटके पार्टनर्स कैपिटल में ऐड हो जाएगा। कितना अमाउंट है, 80,000। फिर आपका कहता है कंटिजेंसी रिजर्व, जितने भी रिजर्व होंगे कंटिजेंसी रिजर्व, रिजर्व होने चाहिए फ्री, मतलब कोई ऑब्लिगेशन उस पर ना हो। अकाउंट डेबिटेड, कितना अमाउंट है आपका, 25,000, 25,000। फिर कहता है तीसरा प्रॉफिट लॉस का क्रेडिट बैलेंस, तो प्रॉफिट लॉस का क्रेडिट बैलेंस मतलब प्रॉफिट, उसको भी हटा दीजिए, प्रॉफिट लॉस का क्रेडिट बैलेंस है ना। सर इसको डेबिट में क्यों लिख रहे हो, क्योंकि अब उसको हटा रहे हैं, पार्टनर्स कैपिटल में लेके जाना है हमें। तो आपका ये कितना, 10,000। और ये, ये अमाउंट क्या करेंगे जी, तीनों का तीनों कहाँ जाएगा, पार्टनर्स कैपिटल में। कौन से पार्टनर है, एक्स वाई जेड, तो एक्सेज कैपिटल अकाउंट Y's capital account, क्यों छोड़ दे रहा है, Y's capital account and Z capital account. अगर कैपिटल फ्लक्चुएटिंग है तो कुछ ना बोले तो एग्जाम में हमेशा क्या मानते हैं, फ्लक्चुएटिंग। अगर फिक्स होता तो करंट अकाउंट में जाता आपका, है ना। तो ये, और ये किस रेशियो में जाएगा, ये आपका रिजर्व्स डिस्ट्रीब्यूटेड, ये हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे किस रेशियो में, इन देयर ओल्ड रेशियो, क्योंकि आप जानते हैं मेरे बच्चे पहले से बैलेंस शीट में जो भी कुछ है अगर हमें हटाना है तो ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में। तो ये टोटल अमाउंट आपका कितना हो गया, अ, one lakh fifteen thousand, one one five, और रेशियो पहले से क्या है 532, तो 532 डिवाइड बाय 10 इंटू 5, तो ये आ गया आपका 57,500, है ना, five three two, अ, सॉरी 532, ठीक है। अब उसके बाद इसका आ जाएगा 34,500, ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में 34,500, और यहाँ पे आ जाएगा आपका 23,000। तो कोई भी चीज अगर पहले से बैलेंस शीट में है और उसको हमें नहीं दिखाना, चाहे वो रिजर्व हो चाहे गुडविल हो कुछ भी, तो हम क्या करेंगे, ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में। कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सर, ये खत्म हो गया काम आपका। और ये तो आपने, अ, अ, रिजर्व हुआ, एक लॉस था, उसकी एंट्री पास कीजिए। लॉस का नाम क्या है, एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस। लॉस का डेबिट बैलेंस होता है, जब उसको हटाएंगे तो क्रेडिट करना होगा, यानी कि to advertisement suspense account, suspense account. और ये कहां से हम राइट ऑफ करेंगे, फ्रॉम प्रॉफिट लॉस अकाउंट, अ, माफ कीजिए, अ, क्या बोलते हैं, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, यानी कि X's capital account, Y's capital account and Z capital account. तो एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस में हमारे पास कितना का अमाउंट है, 50,000 का लॉस हटा दिया, लॉस हटना क्रेडिट हो गया, और इनके ओल्ड रेशियो में तो आपने 532 यानी कि 25,000, 15,000 एंड 10,000, debit debit and debit, clear. Capital जब फ्लक्चुएटिंग और फिक्स तो हमेशा करंट। ये बार-बार इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आप बहुत बदमाश हो। एग्जाम में हमेशा देखा गया है कि आप पता है क्या करते हो कि भैया कहीं भी कुछ भी लिख दो, नहीं क्वेश्चन को पढ़ना कौन सा है। कहीं अगर फिक्स कैपिटल मेथड हुआ तो ये सब करंट अकाउंट के थ्रू होता है, अगर आपने करंट अकाउंट नहीं कहा तो मार्क्स खत्म हो जाएंगे, सपने सारे चकनाचूर। थोड़ा सा पी लूं मैं, अमृत है, शंकर भगवान ने दिया था, इसको पीने के बाद मैं कितने घंटे भी लगातार पढ़ा सकता हूं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। एक बार पी लूं तो दो ढाई साल भी लगातार पढ़ा सकता हूं, आप चिंता मत करो, आपको नहीं दूंगा।
सर ये क्या है? कहा ना अमृत है, मुद्दे पे आइए। तो ये हमने क्या किया जी, यहाँ पे काम खत्म किया। मेरे बच्चे, आपको अगर कहता है कि इनको बैलेंस शीट में दिखाना है, अगर कहता है कि हमें इनको they will continue to appear in the balance sheet, मतलब बैलेंस शीट में रहेंगे, इसका मतलब समझो, सुनो आपसे बात कर रहा हूं, इसका मतलब समझो, इसका मतलब क्या होता है। ये देखो एक बैलेंस शीट बना रहा हूं, आपको नहीं बनाना। इस बैलेंस शीट में मान लो ए और बी दो पार्टनर हैं, इनका अमाउंट मान लो वन लाख रुपीज है जी कैपिटल में, इनका आपका टू लाख रुपीज है। यहां पे जनरल रिजर्व है, जनरल रिजर्व, और मान लो ये कहता है कि आपका फिफ्टी थाउजेंड का अमाउंट है। लायबिलिटी ले लो, लेना है तो वन लाख, मुझे कोई इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है, तो ये फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड। जो हमारा एसेट्स है ये भी हमारा कितना है, four lakh fifty thousand, four fifty, four fifty दोनों से टैली कर रहा है। अब आज के पहले इनका जो रेशियो था वो थ्री इज टू टू का है, और कहते हैं कि अब फ्यूचर में इसके बाद रेशियो मान लो वन इज टू वन हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। तो ठीक है, ये हमेशा हम लोग क्या करते हैं, राइट ऑफ, मतलब ये ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में हम डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं ताकि ये ना रहे, रहेगा तो झगड़ा होगा। वही काम किया ना हमने, हटा दिया जी आपका। लेकिन क्वेश्चन कह दे कि नहीं जी, ये जो नाम है, ये जो नाम है, ये नाम नहीं हटाना, ये बैलेंस शीट में रहेगा। मतलब जो पुराने बैलेंस शीट में था, अब इस रेशियो के चेंज होने के बाद जो नया बैलेंस शीट बनेगा अपडेटेड, उस बैलेंस शीट में आपका जनरल रिजर्व रहेगा और उतना ही रहेगा जितना पहले से है आपका। अब जरा सोचो दिमाग लगा के, झगड़े नहीं होंगे क्या? अरे हमारा, हमारी आत्मा कहती है कि जो रिजर्व पहले से उसको खत्म कर दो ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में, ताकि रहेगा तो झगड़े होंगे। और आप ये कहते हो कि नहीं जी हमें रखना है, हम झगड़ा चाहते हैं, ऐसा कैसे काम चलेगा? अब मैं क्या करूं? तो पता है क्या होता है, अगर कोई नाम जो पहले से बैलेंस शीट में है, अगर वो नाम हम चाहते हैं कि न्यू अपडेटेड बैलेंस शीट में भी रहे, अगर सारे पार्टनर्स एग्री करते हैं तो कोई बात नहीं, छोड़ देंगे ऐसे ही। लेकिन इससे जो घाटे फायदे होने वाले हैं ना, हम उसका सेटलमेंट कर लेंगे। मतलब सर मैं आपको मतलब समझाता हूं, मतलब समझाने के लिए तो मेरा जन्म हुआ है, मेरा, मेरी जिंदगी क्यों आई है जरा बताओ, मैंने जन्म क्यों लिया? सिर्फ आपको मतलब समझाने के लिए। इसका मतलब है कि जरा सोचो, दो पार्टनर हैं ए एंड बी, और अगर मान लो ये फिफ्टी थाउजेंड में बताओ आपका कितना कितना है जी, थर्टी थ्री, इनका है थर्टी थाउजेंड और इनका है ट्वेंटी थाउजेंड।
मतलब इन्होंने ये जो ओल्ड पार्टनर्स हैं, ओल्ड पार्टनर्स, ये ओल्ड रेशियो में इन्होंने कमाया था, मतलब क्रेडिट किया था। क्रेडिट का मतलब कि जितना जितना कमा, मेरे क्रेडिट का मतलब समझ लेना कि जितना जितना आपकी हिस्सेदारी बनती है। लेकिन अगर इसको, इस नाम को हम बैलेंस शीट में ही छोड़ दें, मतलब नाम को ना छेड़े, नाम को ऐसे ही बैलेंस शीट में छोड़ दें, तो ये कंफर्म्ड है कि आने वाले समय में जो न्यू पार्टनर्स हैं, न्यू पार्टनर्स कौन है? यही है, ए बी है। न्यू पार्टनर्स इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि आगे एडमिशन, रिटायरमेंट, डेथ जब भी आएगा ना, तो इसी कॉन्सेप्ट में मैं वहां भी समझा दूंगा, एक ही कॉन्सेप्ट में सारे समझ जाएंगे। यहां तो जो ओल्ड है वही न्यू है। तो न्यू पार्टनर्स और न्यू रेशियो में ये क्या करेंगे जी, विड्रॉ करेंगे। दोबारा सुनिए, अगर इस नाम को मैं बैलेंस शीट में ऐसे ही छोड़ दूं तो आगे आने वाले समय में जो न्यू पार्टनर्स है, नए पार्टनर कौन है, ए और बी ही तो है इस क्वेश्चन में फिलहाल, लेकिन इसको किस रेशियो में ले जाएंगे, न्यू रेशियो में, वन इज टू वन, क्योंकि अब आगे जो भी होगा वन इज टू वन में होगा। तो मेरे बच्चे जरा बताओ कि इस 50 को अगर इस नाम को हम ऐसे ही छोड़ते हैं तो वन इज टू वन में कितना कितना आपको मिलेगा, 25 आपको मिलेगा, 25 आपको मिलेगा। तो जो मिलेगा उसको हम क्या बोलते हैं, डेबिट, मतलब इतना इतना आप लेकर जाओगे जब ले जाओगे तो, है ना। अब सोचो कि जिसमें मेरी हिस्सेदार, आज अगर हम उसको पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, नाम को हटाते तो हमें 30 मिलता, लेकिन इस नाम को अगर बैलेंस शीट में ऐसे ही छोड़ दूंगा तो मुझे सिर्फ फ्यूचर में 25 मिलेगा, यानी कि 5 का मुझे लॉस होगा। होगा ना बच्चे? अरे 30 मेरा हिस्सा है, लेकिन नाम अगर ऐसे ही छोड़ दूं तो मुझे 25 मिलेगा, मुझे लॉस कितने का होगा, 5 का मुझे लॉस होगा, मैं सेक्रीफाइस करूंगा, मुझे छोड़ना पड़ेगा 5। जितना सेक्रीफाइस होगा आज उतना हम आपको दे देते हैं, ये लो, मतलब कोई बात नहीं जी, ये नाम ऐसे ही रहने दो। आपको जो 30,000 था ना, उसमें से अगर ये नाम छोड़ दूं और बाद में डिस्ट्रीब्यूट हो तो 25 तो मिल ही जाएगा, तो 25 आप बाद में ले लेना, और जो 5 का आपको आगे लॉस होने वाला है वो हम आज ही आपको दे देते हैं। हिसाब बराबर, अब तो कोई रखने में दिक्कत नहीं है जी, है ना बच्चे। और बी को हमने कहा कि आपका तो हिस्सा 20 का था, लेकिन इस नाम को छोड़ दूंगा और फ्यूचर में जब डिस्ट्रीब्यूट होगा तो आप तो 25 लेकर जाएंगे, तो आपको 5 का फायदा होगा। वो फायदा हम क्या करेंगे जी, आपके अकाउंट से हम ले लेंगे। आपके अकाउंट से क्या करेंगे, हम ले लेंगे। आपके अकाउंट से क्या करेंगे, ले लेंगे। तो यहां पे एंट्री क्या बन गया आपका, B's capital account debited to A's capital account. मतलब जो गेन करेगा फ्यूचर में हम उससे ले लेंगे, और जो सेक्रीफाइस करेगा वही काम मेरे बच्चे जो गुडविल का ट्रीटमेंट हमने किया था।
अब समझो मेरी बात ना, रटना नहीं, लॉजिकली बात को समझो कि अगर कोई चीज बैलेंस शीट में है, डिस्प्यूटेड आइटम है और हम सब मिलके बोलते हैं कि वो बैलेंस शीट में रहेगा, रखो ना, क्या दिक्कत है। लेकिन जो आपस में झगड़े जितने अमाउंट से हो सकते हैं हम उसको तो सलटा ले कम से कम, वही काम करेंगे। इसका मतलब कि अगर क्वेश्चन में आपको कह देता है ये वाला केस कि सच रिजर्व या लॉसेज आपका कहता है कि भैया बैलेंस शीट में, वो कहता है इसको मैं मिटाऊंगा, है ना, इसको मिटाऊंगा ताकि मैं यहीं पे आपको लिखाऊंगा। अगर वो बैलेंस शीट में आपका अपीयर करेगा, अगर वो सेम अपीयर करेगा तो हम क्या करेंगे जी, उस केस में मेरे बच्चे यहाँ पे नंबर वन इसके अंदर में सच रिजर्व ऑब्लिक लॉसेज जिसके बारे में बोलेगा, जरूरी नहीं कि तीनों के बारे में, जिसके बारे में बोलेगा, या fictitious assets, asset will continue, continue to appear, appear in, in new balance sheet. जो नया बैलेंस शीट बनेगा उसमें वो अपीयर करेंगे in new balance sheet. Number two, adjustment entry, adjustment entry should be passed, should be passed, passed to stop the disputes, disputes which may arise, may arise in future by passing, by passing, by passing adjustment entry, है ना। वो नाम ठीक है जी, हम बैलेंस शीट में छोड़ देंगे, लेकिन एडजस्टमेंट एंट्री होगा। और एंट्री क्या होगा, अगेन वही बात, gaining partner, gaining partner account debited to sacrificing partners, to sacrificing partner, है ना, बिल्कुल सेम वही gaining, gaining partners gaining ratio में, सेक्रीफाइसिंग सेक्रीफाइसिंग रेशियो में। आप प्लीज इसकी कॉपी, आप इसकी कॉपी कर लीजिए, इसकी कॉपी कर लीजिए और मजा कीजिए, क्योंकि चीजें अब आपके दिमाग में बैठते जा रही हैं, सब कुछ आप समझते जा रहे हो, आपके अंदर ऐसी ऐसी शक्तियां प्रवेश करते जा रही हैं कि मैं क्या बताऊं, मतलब आपके अंदर में मैं कैसी कैसी बातें करूं, कैसी कैसी शक्तियां बताऊं। आप बहुत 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 स्ट्रांग होते जा रहे हैं बच्चे, मुझे मजा आ रहा है, है ना। कुछ कम समय में हम अच्छा खासा यहाँ पे revision कर रहे हैं, है ना। तो आप जल्दी से कॉपी करेंगे, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
ओह मैं थक गया हूँ, अब मैं क्या करूँ सर, थोड़ा सा रेस्ट कर लो। ऐसा मत बोलो, रेस्ट करने के लिए ही अगर मेरा काम होता तो फिर मैं आपके साथ अभी यहाँ पे revision लेक्चर्स के लिए नहीं होता मेरे बच्चे, इसलिए मत कहो रेस्ट करने के लिए। अगर रेस्ट करने चला गया ना, मैं सो गया तो फिर तो समझो कि क्या से क्या हो जाएगा। आप प्लीज कॉपी करो। आज के बाद आपके अंदर में शक्तियां इतनी सारी भर जाएंगी शरीर में कि आपके पापा मम्मी आपके सामने से गुजरेंगे ना तो वो डिसिप्लिन में होके आपसे बात करेंगे। उनको, उनको दिखेगा कि यार आज जो बच्चा छोटा सा दिखता था, जिसके चेहरे इतने गंदे होते थे, इतने बदबूदार होते थे, आज क्या इसने पढ़ लिया कि इतने सारे चेहरे इसके चमकने लगे, इसके चेहरे पे इतनी रोशनी कैसे आ गई। उनको फील होगा। आप एक बार नए विश्वास, तो अगर सोए होंगे ना, अभी मत बोलना कुछ उनको, रात में उनको प्रॉपर तरीके से सो जाने दो। और ठीक डेढ़ दो बजे रात को ना आप एक काम करना, जबरदस्ती जोर से किसी भी तरीके से आप उनको पानी फेंक के या कुछ भी करके उठाओ जरा, और फिर देखो आप बोलना जरा रोशनी दिख रहा है मेरे चेहरे पे, जबरदस्त रोशनी दिखाएंगे वो, जबरदस्त। वो जूते क्या होगा, चप्पल होगा, पता ये नहीं पता, लेकिन रोशनी दिखाएंगे जरूर आपको, वो मजा आएगा मुझे, मुझे तो मजा आएगा। इन्हीं बातों को, मतलब रोशनी वाली नहीं, यही चीज जो मैंने बताया ना आपको, ये वाला, इसके लिए मैंने क्वेश्चन नंबर 6 बनाया है। आओ ना एक बार 6 क्वेश्चन को भी देख लेते हैं क्या बता रहा है, पढ़ेंगे आप। D E F R, uh, sharing profit losses in the ratio 532, D E F partners है जी इनका, they decide to share future profit in the ratio 235 with effect from 1st April 2021. They also decide to record the effect of the following without affecting their book value. समझो मेरी बात, कहता है कि जो नीचे में आपके आइटम्स दिख रहे हैं उनको उनके इफेक्ट को शो करना है। इफेक्ट का मतलब कि जो घाटा फायदा वो एडजस्ट करना है without affecting their book value. मेरे प्यारे बच्चों, मेरे भोले भोले सुंदर सुंदर चेहरे वाले बच्चों, मेरी बात सुनो। इसका मतलब कि without affecting their book value का मतलब कि बुक में जितने पे था उतने पर ही दिखेगा, उनकी वैल्यू चेंज नहीं होगी, मतलब they will continue to appear in the balance sheet. और आपको क्या बोला उसने, कह भी दिया कि एडजस्टमेंट एंट्री पास कर दो, एडजस्टिंग एंट्री। तो आओ ना हम यहाँ पे एडजस्टिंग एंट्री आपको दिखा दें, ये हो जाएगा आपसे सर, करा दो आप, तो ठीक है। आइए जरा यहाँ पे हम लोग, अ, 6 का सोल्यूशन आपका revision है, कर रहे हो सब कुछ। अरे अब तो यहाँ पे हमें एडजस्टमेंट एंट्री पास करना है, तो हमें, अ, 3 तो रिजर्व दिख रहे हैं आपका, अ, रिजर्व और फोर्थ वाला लॉस दिख रहा है, तो नेट इंपैक्ट निकालो। जरा देखते हैं net effect of reserves and losses, and losses.
है ना, कितना कितना। तो जरा बताइए, यहाँ पे मैं फटाफट करूंगा। जनरल रिजर्व का अमाउंट कितना बता रहा है, 150, एक तो ये ले लिया, ये फायदा है। प्लस आपका कंटीजेंसी रिजर्व कहता है कि 25,000, ये भी ले लिया। प्लस कहता है कि 75 प्रॉफिट लॉस के क्रेडिट में, क्रेडिट का मतलब प्रॉफिट है, लॉस होता तो माइनस करता मैं यहाँ पे। और एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस आपका 1 लाख माइनस 1 लाख रुपीज का अमाउंट आपका। तो बताइए कितना निकल के आ गया, 175, 250 माइनस 1, 150 का अमाउंट, 1 लाख एंड फिफ्टी थाउजेंड, एक लाख पचास हजार रुपये। ये जो 1,50,000 का आपका रिजर्व एंड लॉस का नेट इंपैक्ट है, मतलब ये चारों नाम पहले भी बैलेंस शीट में थे, अभी भी बैलेंस शीट में रहेंगे, है ना बच्चे। तो ठीक है, रहने देते हैं। हमें इस 150 से क्या करना है जी, एंट्री पास करना, गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग। तो इसके लिए हमें पार्टनर्स का ओल्ड रेशियो न्यू रेशियो लिखना होगा ना। ओल्ड शेयर यहाँ पे लिखा हमने, ओल्ड शेयर, न्यू शेयर, और यहाँ पे गेनिंग शेयर निकाल लेता हूं, जिसका निगेटिव आएगा वो सेक्रीफाइस में चला जाएगा, गेनिंग शेयर, ठीक है ना। तो पार्टनर्स का नाम बताइए सिक्स क्वेश्चन में कौन कौन है, डी ई एफ, डी यहाँ पे ई और यहाँ पे एफ आपका। ओल्ड रेशियो 532, 5/10, 3/10 और यहाँ पे आपका 2/10। और बच्चे न्यू शेयर में कहता है कि आप फ्यूचर में 235, 2/10, 3/10 एंड 5/10 आपका। तो गेन कितना, नो डाउट कि new minus old, N minus O, है ना, एन ऐसे लिखते हैं सर, अरे मान लो ना, ठीक है, न्यू माइनस ओल्ड। तो 2/10 माइनस 5/10, ये लीजिए 10, ये तो, अ, निगेटिव आ गया, माइनस थ्री, मतलब ये सेक्रीफाइस कर रहा है, है ना, सेक्रीफाइस किया। यहाँ पे थ्री बाई टेन, ये तो ऐसे ही हो गया, और यहाँ पे आपका फाइव बाई टेन, सर ये हमेशा ब्लैंक आएगा, नहीं बदमाश, कुछ भी हो सकता है, माइनस टू बाई टेन आपका। तो यहाँ पे कितना आ गया आपका जी, अ, मैन, अ, थ्री बाई टेन आपका निकल के आ गया। तो ये क्या कर रहा है जी, गेन कर रहा है। तो हमारी एंट्री क्या बन जाएगी, <clears throat> एंट्री कीजिए फटाफट यहाँ पे, ये नेट में कितना 150 ना, तो मेरे बच्चे उस 150 से जो गेन करेगा उसको हम क्या करेंगे, डेबिट एफ कैपिटल अकाउंट, जो फ्यूचर में गेन करेगा आज वो देगा, और जो सेक्रीफाइस करेगा यानी कि to D's capital account, to D's capital account, ठीक है ना। ये आपका एंट्री निकल के आ गया। कितना मेरे बच्चे, तो ये देखो आपका 150 में से जितना आप गेन करोगे थ्री बाई टेन, पूरा नहीं, 150 में गुडविल में ये तो सिखाया था, पूरे में से जितना हम गेन करेंगे थ्री बाई टेन यानी कि 45,000, तो नो डाउट कि इसका भी 45 ही निकल के आ जाएगा, 45। क्लियर। एक चीज और बता दूं, कहीं आप मतलब कुछ कंफ्यूज ना हो जाओ, ध्यान रखना, ये क्वेश्चन मेरा हो चुका है, एक पॉइंट और समझा रहा हूं आपको एग्जाम के लिए।
मान लो ये थ्री बाई टेन आ गया और ये मान लो टू बाई टेन था, माइनस टू बाई टेन, और यहाँ मान लो माइनस वन बाई टेन आपका निकल के आ गया, तो मतलब ये भी सेक्रीफाइस कर रहा है। ये पक्का है कि दो का सेक्रीफाइस मिलके तीसरे का गेन होगा, ये गारंटी है, ये गारंटी मेरे बच्चे, ये पक्का। अगर दो का तो फिर क्या करेंगे? देखो इसका, इस क्वेश्चन का आंसर हो चुका है, कहीं आप कंफ्यूज ना हो जाओ इसलिए बात समझा रहा हूं मैं आपको कि अगर ऐसा होता तो फिर मैं क्या करता। कोई बात नहीं, आप क्या बोलते हैं जी, कौन गेन कर रहा है? एफ, तो F capital account debited and to क्या होता है जी, डी एंड टू आपका ई। तो आपने गेन कितना किया, 45, आपने 45 ले लिया। आपका सेक्रीफाइस कितना जी, टू बाई टेन, तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड जो टोटल अमाउंट था जिससे हमें करना था उसका क्या करेंगे, टू बाई टेन ये ले लेंगे जितना आपने सेक्रीफाइस किया, और वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का आप कितना ले लेंगे, वन बाई टेन आपका। तो ये कितना हो गया थर्टी थाउजेंड और ये कितना हो गया फिफ्टीन थाउजेंड। ये पक्का है कि दोनों बराबर आएगा डेबिट क्रेडिट आपका, क्लियर ना? ऐसे भी कर सकते हैं, या फिर एक और तरीका बोलो तो मैं बता दूं, एक और तरीका, कोई भी एक अमाउंट पता कर लो, जैसे ये अमाउंट हमने पता कर लिया गेनिंग का, है ना, जिसका एक तरफा अमाउंट होगा, एक तरफा। जब ये हुआ इनके बीच में तो रेशियो क्या है, टू इज टू वन। अगर रेशियो में बात करूं तो क्या हो जाएगा जी, टू इज टू वन हो जाएगा। तो आप क्या करना कि जितना इनका हिस्सा आया 45, उसको हम टू इज टू वन में गेन कर रहे हैं, तो आपका कितना हो जाएगा जी, 45 का टू बाई थ्री, यानी कितना हो गया आपका 30, और 45 का आपका कितना वन बाई थ्री कितना हो गया ये 15। सब मैंने डिटेल में आपको बताया हुआ है, आपको जैसे करना करो ना, कौन रोकने वाला है, कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सर। नाउ जहां पे आप परेशान होंगे और वो टॉपिक जो कि अब हर एक चैप्टर में आगे का कवर्ड होगा, है ना, जहां पे आपको परेशानी होती है उसको भी खत्म करते हैं हम लोग फटाफट revision में। वो है पहले आपका workman, workman compensation, compensation reserve, है ना, इसके बारे में ये आपको परेशान करता है तो मैं उसके बारे में बता दूं कि क्या क्या निकल के आएगा। एक क्वेश्चन से क्यों ना समझ लें। सेवन क्वेश्चन देखेंगे, ABC sharing profit loss in 432। मेरे बच्चे सेवेंथ में कहता है कि पहले से ए बी सी तीन पार्टनर्स है, है ना। सेवेंथ क्वेश्चन का सोल्यूशन बता रहा हूं, और इनका रेशियो 432 का था, है ना। ये कॉन्सेप्ट पूरा समझेंगे क्वेश्चन के साथ हम लोग। 432 का था। कहते हैं कि अब वो डिसाइड करते हैं कि रेशियो 234 होगा, मतलब अब ए बी और सी का रेशियो होगा वो two is to three is to four का होगा। यहां चेंज, चेंज आ गया।
कहता है कि बैलेंस शीट में यहां पे जो पुराना बैलेंस शीट है, पुराना बैलेंस शीट, उसमें वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व है, मतलब रिजर्व, और ये कितने का है, 90,000। पहले मैं आपको बता दूं, इस दिन के पहले के बैलेंस शीट में रिजर्व है 90,000 का। वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व का मतलब होता है कि अगर मान लो किसी वर्कर का एक्सीडेंट हो गया या कोई वर्कर हम लोग, अ, क-, कंपनी से निकाल रहे हैं, कुछ कंपनसेशन पे करना, हम इसमें से पे कर देंगे। मतलब बच्चे ये भी एक रिजर्व है, लेकिन इसमें से कुछ लायबिलिटी बन सकती है जो हमें आगे पे करना पड़ सकता है। तो ठीक है, जितनी लायबिलिटी बन सकती है उतना छोड़ के बाकी हम पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। कैसे देखते हैं, आइए जरा। कहता है show the accounting treatment under the following alternative. पहला, there is no other information, कुछ नहीं बता रहा है। तो केस नंबर 1 के अंदर में, केस नंबर 1 के अंदर में अगर इसके बारे में कुछ ना बताए तो कोई हमारे ऊपर लायबिलिटी क्रिएट नहीं हुई है। हमें वर्कर को आज कोई भी पेमेंट नहीं करना, तो रिजर्व है, रिजर्व प्रॉफिट्स निकला होता है। और आप बताओ ना, जितने भी रिजर्व प्रॉफिट्स निकले होते हैं हम क्या करते हैं, ये हम नहीं छोड़ते बैलेंस शीट में, क्योंकि ये प्रॉफिट्स निकला हुआ इस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो एंट्री हो जाएगा workman compensation reserve account debited to A's capital account, to B's capital account and to C's capital account, है ना। किस रेशियो में? नो डाउट कि आपका जितने भी ओल्ड पार्टनर्स होंगे, ओल्ड पार्टनर्स, उनके ओल्ड रेशियो में ये आपका काम होगा। क्योंकि आप समझो, रटना नहीं, ये प्रॉफिट से निकाला हुआ रिजर्व सारे प्रॉफिट से ही तो निकलते हैं। और जब इस पे कोई लायबिलिटी है नहीं, कोई हमें पेमेंट नहीं करना, तो रिजर्व है छोड़ दो, इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दो पार्टनर्स में, रहेगा तो आगे झगड़ा होगा, क्योंकि फिर क्लेम आपका इस तरीके से हो जाएगा, है ना बच्चे। Case number 2, if a claim on account of workman compensation कहता है कि एस्टिमेटेड एट 60,000। ओहो, केस नंबर 2 मैं ये क्या करूंगा जी, पूरा 90 ओल्ड रेशियो में 432, तो 40,000, 30,000 एंड 20,000 खत्म हो गया। जब हम केस नंबर 2 में आते हैं, केस नंबर 2 के अंदर में मेरी बात समझना, 90,000 का रिजर्व था, लेकिन कंपनसेशन हमें पे करना पड़ सकता है 60, मतलब कोई एम्प्लॉय है, कोई एम्प्लॉय है और वो कहता है कि शायद वो हट जाएगा बच्चे, वो रिटायर होगा, या उसका लगता है कि किसी का एक्सीडेंट हो चुका है, हमें कुछ कंपनसेशन पे करना पड़ सकता है। It is estimated at 60,000। तो अगर हमें लगता है कि 60 पे करना पड़ सकता है, तो फिर पता है क्या करूंगा, ये जो वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व का जो अमाउंट है ना, रिजर्व कितना अमाउंट दिख रहा है, 90,000, इसमें से 60,000 मैं प्रोविजन में ट्रांसफर कर दूंगा, provision for workman compensation, workman कंपनसेशन, मतलब इसको मैं एक तरीके से आने वाले लायबिलिटी के रूप में क्रिएट कर दूंगा, एस्टिमेटेड है। अगर वहीं पे कहता ना कि claim of on workman compensation, uh, confirmed at 60,000, मतलब क्लेम एस्टिमेट नहीं है, कंफर्म्ड हो चुका, तो मैं लिखता वर्कमैन कंपनसेशन लायबिलिटी अकाउंट पे करना है। अगर कंफर्म्ड हो जाता तो मैं बोलता वर्कमैन कंपनसेशन लायबिलिटी, लेकिन एस्टिमेटेड है तो हमने क्या किया, प्रोविजन के रूप में उसको छोड़ दिया। और बाकी का जो 30,000 का अमाउंट होगा बच्चे, वो क्योंकि फ्री है, 90 में 60 तो हमने यहां ट्रांसफर कर दिया, बाकी 30 बच गया, वो फ्री है, तो हम क्या करेंगे, A's capital account, B's capital account and C's capital account में हम उसको ट्रांसफर कर देंगे, सीज कैपिटल अकाउंट, है ना, इन देयर ओल्ड रेशियो, है ना। इसमें कौन से रेशियो में, नो डाउट की जो भी रिजर्व का पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूशन होगा ओल्ड रेशियो में होगा। तो आपका, अ, 30,000 का अमाउंट, ओल्ड रेशियो क्या था यहाँ पे 432, तो कितना हो जाएगा, अ, 30,000 डिवाइड बाय 9 इंटू 4, ये आ गया आपका 13,333, यहाँ पे आ गया आपका 10,000 और यहाँ पे आपका आ गया 6667। हो गया आपका यहाँ पे खत्म हो गई बात, समझ लो ना। एस्टिमेटेड का इसलिए प्रोविजन लिखा। और हाँ, अब जो इसके बाद अपडेटेड बैलेंस शीट बनेगा ना, उस अपडेटेड बैलेंस शीट में अब क्या नाम आएगा, प्रोविजन फॉर वर्कमैन कंपनसेशन, कितना 60,000, और 30 तो पार्टनर्स कैपिटल में ऐड हो चुका है, अब ये नाम न्यू बैलेंस शीट में नहीं जाएगा। क्लियर। एक बात और, आप चाहो तो इसकी दो एंट्री कर लो। पहली एंट्री में workman compensation reserve 60 to provision for workman compensation 60, और दूसरी entry workman compensation reserve 30, क्योंकि 30 बच गया, to partners in their old ratio. ये आपकी मर्जी जैसे करना है। केस नंबर 3 पे आप आएंगे। केस नंबर 3 पे, यहां पे केस नंबर 3 में कहता आपका, केस नंबर 3 के अंदर में कहता है कि claim on account of workman compensation is estimated at 90,000। पर बच्चे वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व में जरा बताओ पहले से बैलेंस शीट में कितना अमाउंट था, 90। ओहो, हमें जो एस्टिमेटेड हो, एस्टिमेट हुआ provision for workman compensation, workman compensation लिख देंगे या वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम लिख देंगे, आपकी मर्जी है, कोई दिक्कत नहीं है, बट क्लेम, बट हाँ प्रोविजन जरूर लगाना क्योंकि एस्टिमेटेड है। कितना चला गया, 90। तो 90 था, 90 ही चला गया, कुछ बचा ही नहीं तो पार्टनर्स में क्या डिस्ट्रीब्यूट करूंगा, कुछ बचे तब तो डिस्ट्रीब्यूशन होगा, एक ही एंट्री बस खत्म हो गया, ठीक है ना। और Case number fourth, fourth case, fourth case में कहता है कि भैया आपका, पहले मैं समझा दूं, पहले से बैलेंस शीट में वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व आपका अमाउंट कितना है, 90,000 पहले से, और कहता है कि claim is estimated at 1 lakh rupees, 1 lakh मतलब हमें कितना पे करना पड़ेगा, 1 लाख। अब मैं क्या करूं, कुछ नहीं मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, देखो ना, आप एक काम करो, पहले तो वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व ये तो हटेगा ही हटेगा, चाहे लायबिलिटी बने चाहे ना बने। कितना बैलेंस शीट में 90, उसको आप लिख दो, अब ये खत्म हो गया। लेकिन जरा बताओ कि जो हमें पे करना है, यानी कि provision for workman, workman compensation या provision for workman compensation liability, कुछ भी कह सकते हैं आप, वो कितना बता रहा, 1 लाख रुपीज। ओहो हो, लो 90 का प्रोविजन था, लायबिलिटी 1 लाख लगता कि मतलब किसी जबरदस्त एक्सीडेंट हो गया होगा और लग रहा है कि हमें 1 लाख पे करना पड़ेगा। अब मैं क्या करूं, तो मेरे बच्चे 10,000 से लायबिलिटी ज्यादा बढ़ रही है एज कंपेयर टू रिजर्व। जब भी लायबिलिटी बढ़ती घटती है ना, तो याद कीजिए हम कहां ट्रांसफर करते हैं, रिवैल्यूएशन अकाउंट में। स्टार्टिंग में ही बताया था, नहीं बताया था, लायबिलिटी कम हो गई, लायबिलिटी ज्यादा हो गई, तो कहां जाएगा आपका, अ, रिवैल्यूएशन अकाउंट में। तो जो 1 लाख की लायबिलिटी है उसमें 90 तो हम यहां से एडजस्ट कर लेंगे, और बाकी का जो 10,000 है, बाकी का 10,000 वो हम कहां से एडजस्ट करेंगे, आपका रिवैल्यूएशन अकाउंट, यानी कि उसको रिवैल्यूएशन अकाउंट में हम क्या करेंगे, लॉस दिखा देंगे और वो जाके बाद में सेटल्ड हो जाएगा पार्टनर्स कैपिटल से। यही, यही केसेज बनते हैं और इसके सिवा तो कोई केस है नहीं। वर्कमैन कंपनसेशन पे या तो जितना रिजर्व है उसे कम, ये वो, या चार, चार ही तो केस बनते हैं। अब क्या बनेगा, कोई डाउट इसके अंदर में? नहीं सर। मैं और आगे बढ़ता हूं और मैं अब आपको पता कहाँ लेके जाऊंगा, अगले क्वेश्चन पे, और उस अगले क्वेश्चन में हम लोग डील करेंगे अब, अ, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व के बारे में। इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व, ये टॉपिक भी हम लोग बता, मैं बता दूं कि बिल्कुल उसी के जैसा है, वर्कमैन कंपनसेशन फंड के बाद के जैसा। फर्क सिर्फ इतना है कि ये एक एसेट से जुड़ा हुआ है। मतलब अगर हमारे पास ये बैलेंस शीट था तो बैलेंस शीट में मेरे बच्चे यहां पे एक इन्वेस्टमेंट होगा, एक इन्वेस्टमेंट होगा और यहां पे होगा आपका इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन, फ्लक्चुएशन या तो कह देगा रिजर्व, रिजर्व या कह देगा फंड, मीनिंग सेम है दोनों का। इसको हम क्यों क्रिएट करते हैं? इसका क्रिएशन होता है इसके अंदर में अगर वैल्यू कुछ कम हो जाती है, इन्वेस्टमेंट की वैल्यू कम हो जाती है, उसको एडजस्ट करने के लिए। जैसे कि इन्वेस्टमेंट मान लो आपके पास 2 लाख रुपीज का है, 2 लाख रुपीज का, और इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व या फंड मान लो आपका 40,000 का है।
जिस दिन आपका, जिस दिन हमने रेशियो चेंज किया, पता चला कि भैया इस इन्वेस्टमेंट की मार्केट वैल्यू सिर्फ 190 रह गई है, 190 मतलब 10,000 से वैल्यू कम हो गया। तो मेरे बच्चे जो 10,000 से वैल्यू कम हो गया ना, हम इसको 10,000 से कम कर देंगे और 10,000 हम यहां भी कम कर देते हैं। समझ मेरी बात? हम उसको मतलब अगर इसके अगेंस्ट कोई रिजर्व या फंड है तो इसमें कोई लॉस होगा, लॉस फायदा नहीं, लॉस की बात कर रहा हूं, अगर इसमें कोई लॉस होगा हम इससे एडजस्ट करेंगे। अगर ये नाम नहीं होता तब वो एडजस्टमेंट हम रिवोल्यूशन अकाउंट के थ्रू करते हैं, लेकिन अगर ये नाम है तो पहले हम यहां से एडजस्ट करेंगे और यहां से कुछ कमी पड़ेगा तभी वो जाएगा रिवोल्यूशन अकाउंट में। दिखाता हूं ना क्वेश्चन के थ्रू, ऐसे क्यों देख रहे हो आप यहाँ पे, ऐसे क्यों देख रहे हो? मैं पहले सारे केसेज यहां बता देता हूं। मान लो कहता है कि, क्योंकि क्वेश्चन इसमें ज्यादा नहीं है, इन्वेस्टमेंट 2 लैक्स का था, 190 का हो गया, तो आपका आंसर होता यहां पे टू इन्वेस्टमेंट अकाउंट। हम लोग इन्वेस्टमेंट की वैल्यू यहां पे क्या करेंगे, 10,000 से कम कर देंगे और ये घाटा रिवोल्यूशन अकाउंट में एडजस्ट करने के बजाय हम यहां से कम कर देंगे, यानी कि इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व या फंड जो भी नाम लिखा रहेगा उसको हम क्या करेंगे, डेबिट कर देंगे 10,000 से। तो मेरे बच्चे न्यू बैलेंस शीट में क्या होगा, न्यू बैलेंस शीट जब बनेगा तो न्यू बैलेंस शीट में आपका ये कितना, अब इन्वेस्टमेंट कितने का हो जाएगा, 190 का, और हमारे पास इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व कितना रह जाएगा, 40 माइनस 10 30,000 ये रह जाएगा। लेकिन अगर ये रह गया, अगर ये रह गया मेरे बच्चे, तो अब आगे डिस्प्यूट्स होगा, क्योंकि रिजर्व है, प्रॉफिट से निकाला हुआ अमाउंट है, है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, हम झगड़ा खत्म कर देंगे जी। और झगड़ा कैसे खत्म होगा, तो झगड़ा क्या होगा, ये जो आपका रिजर्व है डिस्ट्रीब्यूट कर दो पार्टनर्स में, यानी कि investment fluctuation reserve to old partners in the old ratio, old partners old, जैसे हम अभी किए थे ऊपर में वही काम करेंगे। यानी कि इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड की जितनी यूज है वो यूज क्या होगा, सिर्फ वैल्यू को कम करने के लिए, उतना एडजस्ट कर दो, बाकी हम क्या करेंगे, इसको पार्टनर्स कैपिटल में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, क्योंकि रिजर्व है और आज तक का कोई भी reserve old partners old ratio में जाता है। सेम ट्रीटमेंट जो ऊपर में किया था और कुछ भी नहीं। एक क्वेश्चन फिर भी मैंने खास आपके लिए रखा हुआ है, एट्थ क्वेश्चन, हम जरा उसको समझ लेते हैं वो क्या है और काम खत्म करते हैं। आओ ना, एट्थ क्वेश्चन कहता है कि इन्वेस्टमेंट आपका 2 लैक्स का है बैलेंस शीट में और इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व में 18,000 का अमाउंट है। कहता है कि pass entry for treatment of fluctuation reserve if market value of investment आपका 190 हो गया। मेरे बच्चे 2 लैक्स का इन्वेस्टमेंट था, 190 हो गया, तो हमें क्या करना होगा, एंट्री में इन्वेस्टमेंट की वैल्यू हमें कम कर देनी होगी, क्योंकि नया बैलेंस शीट जो बनेगा उसमें इन्वेस्टमेंट अब आपका 10,000 कम जाएगा। इसको हम एडजस्ट करते कहां से, आपका, अ, रिवोल्यूशन अकाउंट से, तब जब ये रिजर्व ना होता लायबिलिटी साइड में है तो उसको एडजस्ट करो। तो आपने कहा इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन आपका रिजर्व डेबिट कितने से, 10,000 से। तो ये हमारा एडजस्ट हो गया। अभी भी इसमें 8,000 बचा हुआ है ना, तो हम क्या करेंगे जी, अगली एंट्री आपका investment, investment fluctuation, fluctuation reserve account debited जो बच गया 8,000 to partners in their old ratio. Partners का नाम बताइए क्या है, एबीसी। तो to A's capital account, to B's capital account and to C's capital account in their old ratio, है ना, ओल्ड रेशियो। ओल्ड रेशियो क्या बता रहा आपको यहाँ पे, अ, 432, है ना। तो आपका अब, अ, ए, ओ, चलो कर ही लेता हूँ मैं, ऐसा फिगर लिखता हूँ ना, ये आ गया आपका 3556, ये आ गया 2667 और ये आ गया आपका 1778। तो ये एंट्री कंप्लीट हो गया। कोई डाउट इसमें नहीं सर। सुनते चलो ध्यान से। अब आगे का केस, इन्वेस्टमेंट बैलेंस शीट में 2 लाख रुपीज और वैल्यू 2 से 220 हो गया, तो फिर क्या करेंगे, बढ़ गया वैल्यू। मेरे बच्चे ये रिजर्व जो है ना इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन, ये घटने के लिए बनता है, बढ़ने के लिए नहीं। अगर इसकी वैल्यू 20 से बढ़ गई तो रिवोल्यूशन में डाल दो, यानी कि इन्वेस्टमेंट अकाउंट डेबिटेड 20,000 और फायदा कहां जाएगा, रिवोल्यूशन अकाउंट में। क्लियर। ये इन्वेस्टमेंट जो कि 2 लैक्स का था, मान लो इसकी वैल्यू 18,000 से कम हो गई, 18,000 से, तो एक ही एंट्री बनेगा, जो 18,000 लॉस है वो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन से हम क्या करेंगे, एडजस्ट कर लेंगे। 18 ये 18 वो खत्म हो जाएगा, है ना। अगर मान लो वैल्यू गिरना 30,000 से हो गया, तो 30,000 में 18,000 तो रिजर्व से एडजस्ट हो जाएगा, बाकी कहां चला जाएगा, रिवोल्यूशन अकाउंट में। क्योंकि जब एडजस्ट करने के लिए रिजर्व हमारे पास नहीं होते तो we transfer that amount to revaluation account. ये जानते हैं आप, क्या बताऊं मैं, हम्म? ये भी खत्म हुआ। अब जितनी बातें हम लोगों ने सीखी उन सारे पॉइंट्स को इकट्ठा करके एक क्वेश्चन देख लेते हैं और फिर हम लोग इसको बाय बाय करने के कगार पे पहुंच चुके इस चैप्टर का एक क्वेश्चन और। तो नाइन्थ क्वेश्चन में पहले आप आ जाइए, नाइन्थ क्वेश्चन पे फटाफट आएंगे। मैं इसको ऊपर लेके जाऊं और नाइन्थ क्वेश्चन एक बार देखते हैं कि क्या निकल के आता है। शुरू करेंगे मेरे साथ सॉल्व करना क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का सॉल्यूशन, पढ़िए ना। और हम लोग पार्टनरशिप में क्या कर रहे हैं, बस झगड़े खत्म कर रहे हैं और कुछ भी नहीं। X Y Z are partners in a firm sharing profit loss in the ratio of three two is to one. Their balance sheet कहता है as on thirty first March two thousand twenty one was bank है, डेटर्स है, स्टॉक है, मशीन है, बिल्डिंग है, एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर अकाउंट। ये एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर फिक्टिशियस एसेट से मेरे बच्चे, वो एक्सपेंस है जो हम पहले कर चुके हैं बट अभी तक शायद प्रॉफिट लॉस से माइनस नहीं किए, वो यहाँ दिख रहा है। कुछ ना बोले साइलेंट तो हम पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, नए बैलेंस शीट में नहीं जाएगा, अदरवाइज डिस्प्यूट्स होंगे। इधर क्रेडिटर्स है, जनरल रिजर्व है and capital account X Y Z का, ठीक है।
Partners decided that with effect from 1st April 2021 they would share profit loss in the ratio 432. It was agreed that stock को वैल्यू करना है 110 पे, मशीन को डिप्रिशिएट करना है 10% से, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स आपका 5% का बनाना है, बिल्डिंग को अप्रिशिएट करना है, लायबिलिटी 3000 का क्रेडिटर्स में है जो कि अब अराइज नहीं होगा, मतलब वो भाग गया, मर गया होगा, जो भी हो गया होगा। गुडविल कहता है कि फर्म का आज वैल्यू किया हमने 90 पे and it was decided not to raise goodwill. Goodwill raise करते भी नहीं है। अरे जो गुडविल आपने वैल्यू किया, क्या हमने किसी से परचेज किया है क्या? नहीं सर, ये सेल्फ जनरेटेड गुडविल है, हम उसको वैल्यू किए हैं। तो गुडविल हम बुक में दिखा भी नहीं सकते, हमने पिछली चैप्टर में revision में बताया था। ये तो हमें हमेशा टेबल एंट्री पास करना है, एडजस्टमेंट मतलब इससे जो घाटा फायदा होगा एडजस्ट कर दो, झगड़े खत्म हो जाने चाहिए। बोलता बनाओ खूब सारे अकाउंट, आओ ना मैं यहाँ पे बनाऊंगा एक तो रिवैल्यूएशन अकाउंट। शुरू कीजिए, ये क्वेश्चन मेरे साथ करना है प्रॉपर revision के लिए। ये हमारा बन गया आपका रिवैल्यूएशन अकाउंट। ओह सर थक गए? नहीं बच्चे, मैं नहीं थकता और ना मैं थकूंगा। मैं तब तक नहीं थकूंगा जब तक कि मैं आपको पूरा स्ट्रोंग ना कर दूं अकाउंटेंसी में। जब तक अकाउंटेंसी सब खेल खेलना ना शुरू कर दो तब तक मैं नहीं थकने वाला। तो ये हमारा हो गया जी रिवैल्यूएशन अकाउंट। फिर हम लोग इसके घाटे फायदे जो हैं वो सब कहाँ ट्रांसफर करते हैं? पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। तो यहाँ पे हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट भी बना लेते हैं। कितने पार्टनर्स क्वेश्चन के अंदर में आपको दिख रहे हैं? 3 पार्टनर्स है ना, एक्स वाई जेड। तो यहाँ पे 3 कॉलम के साथ। और मैं बता चुका हूं कि जो सजाने वाले काम है ना, पर्टिकुलर्स लिखना, डेबिट क्रेडिट, वो सारे जब एग्जाम में क्वेश्चंस खत्म हो जाएंगे, 100 मार्क्स अटेम्प्ट हो जाएगा, उसके बाद ही काम करना। X Y Z, X Y Z. अब ये तो जरूर लिखना कि एक्स वाई जेड अदरवाइज पता चला पता नहीं किसका किसका अकाउंट है। कैश में कोई एंट्री यहाँ पे है नहीं, तो फिर हम एक बैलेंस शीट यहाँ पे बना देंगे जो कि आपका अपडेटेड हो जाएगा, है ना। इतनी तो रिक्वायरमेंट है और क्या। तो जो क्वेश्चन बोलेगा ना, they will become part of solution. और इसके बाद विल स्टार्ट आपका वर्किंग नोट्स, इसके सिवाय जो बनाना, ये तीन चीज पूछा था ना। वर्किंग नोट्स की चीजें आप इसमें दिखाओ तब भी कोई दिक्कत नहीं है, बट जो पूछेगा वही सॉल्यूशन में, बाकी सब वर्किंग में दिखा देना, दिखाना है जरूर। लेकिन चलिए मैं स्टार्ट करता हूं। पहले तो, अ, बैलेंस शीट वाले झगड़े खत्म करो। बाय बैलेंस बीडी, बताइए कि एक्स वाई जेड का कैपिटल कितना कितना है? 2 2 1, लिखो ना यहाँ पे टू लैक्स, टू लैक्स और यहाँ पे 1 लाख रुपीज का अमाउंट। फिर आपका इसके बाद कहता है जी बैलेंस शीट में रिजर्व है मेरे बच्चे, और उसको नहीं बोल रहा है कि बुक में हमें अपीयर रखना है, तो हम क्या करेंगे, डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे पार्टनर्स कैपिटल में। तो बाय जनरल रिजर्व, बताइए, आपका 36,000 का अमाउंट है और अगर हम इसको, अ, देते हैं ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में थ्री टू वन, कितना हो जाएगा? Eighteen twelve six, eighteen thousand, twelve thousand and six thousand. एक एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर है, लॉस यहां दे दीजिए, टू एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर, ये लॉस आपका 3000 का थ्री टू वन में, तो ये 1500, 1000 एंड 500, ठीक है ना। ये क्वेश्चन करा दे रहा हूं, क्या दिक्कत है। फिर इसके बाद आपका, आप देखो बैलेंस शीट में कोई नाम नहीं झगड़ा करने वाला। अब नीचे आ जाओ रिवोल्यूशन में, स्टॉक की वैल्यू 110 हो गया, था कितना बैलेंस शीट में पहले से 120, वैल्यू गिर गया 10,000 से, घाटा हुआ टू स्टॉक, स्टॉक में आपको घाटा हो गया 10,000 का, ठीक है। फिर इसके बाद कहता है जी कि मशीन को डेप्रिशिएट किया जाएगा 10% से, तो मशीन जो आपका 260 है उसका 10% से डेप्रिशिएट करना, यानी कि 26,000 से वैल्यू कम हो गया, तो टू मशीन, जितने घाटे यहाँ पे मशीन में आपको घाटा हो गया 26,000 का, जिसका, जिसमें घाटा फायदा उसका नाम, उसकी वैल्यू जितने से घाटा फायदा हो रहा है। हमें डेटर्स पे एक डाउट क्रिएट हुआ 5% की शायद डूब जाएगा, प्रोविजन बनाना, प्रोविजन बनाना हमारा क्या होता है जी, घाटा हो जाएगा, तो 5% आपका डेटर्स पे, तो 150 का 5% कितना हो गया 7500, है ना। To provision for doubtful डेप्ट 75। अगर हमें लगता है कि पैसा कुछ डूबेगा तो मेरे बच्चे हमें डाउट क्रिएट हो रहा है, अकाउंट्स कहता है कंजर्वेटिज्म हो जाओ, कोई भी लॉस फ्यूचर में होने वाला उसको आज ही रिकॉर्ड कर लो, तो वही घाटा हमने रिकॉर्ड कर लिया। बिल्डिंग को अप्रिशिएट करना 20%, 4 लैक्स की बिल्डिंग 20% से बढ़ाना यानी कि 80,000, तो बाय बिल्डिंग, बाय बिल्डिंग, और ये आपका 80,000 का अमाउंट हो गया। फिर कहता है लायबिलिटी जो क्रेडिटर्स में 3,000 का मिला हुआ वो अब नहीं पे करना होगा, फायदा हो गया, तो बैलेंस शीट में नाम क्या है क्रेडिटर्स, जो नाम बैलेंस शीट में वही लिखना, बाय क्रेडिटर्स या सन्ड्री क्रेडिटर्स, और कितने का फायदा हो रहा हमें 3,000 का, है ना, इधर फायदा इधर घाटा जाता आपका। और कुछ है नहीं सर, गुडविल की बात हम अलग से देख लेंगे। तो यहाँ पे चेक कीजिए अब क्या निकल के आया जी आपका, तो 83,000, आउट ऑफ 83 चेक कीजिए कितना बच गया। 83 में 10,000 का अमाउंट माइनस 26,000 का अमाउंट माइनस 7,500 का अमाउंट, ये आ गया 39,500। और ये जो भी आज तक का घाटा फायदा होता है ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में, तो to profit on revaluation, profit on revaluation किसको, X's capital account, Y's capital account and Z capital account. तो जरा देखो रेशियो क्या है इनका, three is two is to one divided by six into three, तो ये आ गया nineteen seven fifty, nineteen seven fifty, three is to two, thirteen, thirteen one sixty seven, और three is two is to one है ना, ये सर, और इसका आ गया six five eight three, six five eight three, ठीक है ना, खत्म हो गई बात। अब हम लोग क्या करेंगे जी, ये भी घाटा फायदा पार्टनर्स में तभी तो एडजस्ट होगा, तो बाय रिवैल्यूएशन है ना, बाय रिवैल्यूएशन अकाउंट नाइनटीन सेवन फिफ्टी, यहाँ पे थर्टीन वन सिक्सटी सेवन और यहाँ पे सिक्स फाइव एट थ्री। बस जितने झगड़े दिख रहे थे वो खत्म हो गए। एक झगड़ा और गुडविल को लेकर है, तो गुडविल का ट्रीटमेंट करने के लिए हमें क्या जानना पड़ेगा, गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग। तो उसके लिए आइए वर्किंग नोट्स में, number one, computation of, computation of gaining oblique sacrificing ratio, ठीक है ना। तो आइए जरा फटाफट करते हैं इसका काम। हम लोग क्या करेंगे जी, partners X Y Z, old share new share and gaining share. X Y Z हो गया। ओल्ड शेयर क्या है, three two one, three by six, two by six, one by six. New share कहता है कि आगे फ्यूचर में क्या होगा इनका, four three two, four by nine, four by nine, three by nine and two by nine. तो gain new minus old, four by nine minus three by six, eighteen, minus one आ गया, मतलब ये सेक्रीफाइस कर रहा है। Three by nine minus two by six, eighteen, zero आ गया। और यहाँ पे आपका two by nine minus one by six, ये आपका वन बाई एटीन आ गया। तो ये आपका गेन कर रहा है और वो आपका सेक्रीफाइस कर रहा है। तो हम क्या करते हैं, गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग, यानी कि एंट्री हो जाएगा Z capital account debited to X's capital account, और कितना जी, तो गुडविल की वैल्यू 90 है, उस 90 में से आपका कितना वन बाई एटीन गेन, जितना गेन करोगे उतना ही तो दोगे, 5000, तो फाइव, फाइव और फाइव हो गया। जेड टू एक्स, तो हमने क्या करना है, जेड में लिखेंगे to X, to X is capital account कितना 5000 जेड में, और एक्स में क्या बोलेंगे, by, by Z capital account, X में ये 5000। तो जो गुडविल है सेल्फ जनरेटेड, हम उसको बैलेंस शीट में नहीं दिखाएंगे, और उससे जो घाटे फायदे हमने क्या किया उसका एडजस्टमेंट कर लिया। अब मेरे बच्चे इसके बाद हम क्या करेंगे, बस आपका काम खत्म होने वाला है। अब आप जल्दी से यहाँ पे निकाल लो कि सारे झगड़े खत्म करने के बाद इनका कितना बैलेंस निकल के आ रहा है कैपिटल का। 2,18,000 प्लस 19,750 प्लस 5,000 और माइनस 1,500, ये आ गया 2,41,250 का अमाउंट। ठीक है, क्लियर। इनका देखिए two twenty, two lakh twelve thousand, thirteen one sixty seven minus one thousand, ये two lakh twenty four thousand two twenty four one sixty seven का अमाउंट। और ये लास्ट वाले का 1,06,000 ऊपर के दो, 6583 माइनस आपका 5,500, तो ये आ गया मेरे बच्चे 1,07,083 आपका। बस सारी बातें कंप्लीट हो गई। अब तो बैलेंस शीट अपडेट कर लो, काम खत्म कर लो। और उस बैलेंस शीट को आइए जरा अपडेट करने के लिए मैं यहाँ पे आपके लिए बना दूं बैलेंस शीट। ये आपके लिए एक अपडेटेड बैलेंस शीट बनाया जा रहा है। बैलेंस शीट है ना, एज ऑन 1 अप्रैल 2021। तो शुरू कीजिए। इस बैलेंस शीट के अंदर में चीजें हम लिखेंगे अब। तो जो वैल्यू अब जितने का रह गया वही तो दिखाएंगे, यानी कि जो आपका बैंक है मेरे बच्चे उसमें तो कोई चेंज हुआ ही नहीं, तो वो आज भी 1,77,000। क्लियर। डेटर्स आपका 150 का, डेटर्स जो आपके हैं 150 अब अंदर चले जाएंगे क्योंकि हमने इस पे एक प्रोविजन बनाया है, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेप्ट, है ना, सब अपडेटेड फिगर के साथ 7500 का, तो ये 142,500 का अमाउंट आपका हो गया। इसके बाद स्टॉक जो आपका 120 का था, स्टॉक जो 120 का था, आपने स्टॉक की वैल्यू 110 कर दी थी, तो अब 110 घाटा फायदा वहां पर एडजस्ट कर लिया पार्टनर्स में। और मशीनरी जो 260 का था, मशीन आपका 260 का, उस 260 में हमने 26,000 कम किया था, याद है ना। तो 260 में अगर 10% कम करेंगे तो ये 2,34,000 का अमाउंट हो गया मशीन आपका। बिल्डिंग जो आपका 4 लैक्स का था, हमने उसका वैल्यू 20% से बढ़ाया था, तो 4,80,000 का अमाउंट हो गया। और वो आपका एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस वो तो पार्टनर्स में खत्म हो चुका है, कुछ बचा ही नहीं। कोई नया एसेट्स दिख रहा है क्या जो यहाँ पे आया? नहीं सर, छोड़ दो। लायबिलिटी साइड में और रिवैल्यूएशन में बहुत सारी चीजें आती हैं, हम लोग अभी आगे revision करेंगे ना एडमिशन का, रिटायरमेंट का, उसमें बहुत टफ टफ पॉइंट डालूंगा, देख लेना। अभी तो फिलहाल बच्चे हो इसलिए सिंपल। सन्ड्री क्रेडिटर्स में से आपको 3000 की वैल्यू कम कर देनी है, तो 524 में 3 चला गया तो 521 रह जाएगा, five lakh and twenty one thousand, है ना, 521 आपका। और रिजर्व डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है। नाउ कैपिटल अकाउंट भी हमारा अपडेट हो चुका है जी, और कैपिटल अकाउंट में अपडेटेड में आपका एक्स का, वाई का और जेड का जो कैपिटल है वो लिखिए। अब ये देखो two lakh, two lakh forty one thousand two fifty, इनका two lakh twenty four thousand one sixty seven और यहाँ पे one lakh seven thousand zero eight three. बस कोई नया एसेट्स लायबिलिटी मुझे दिख नहीं रहा है, गुडविल आएगा नहीं क्योंकि हमने सेल्फ जनरेटेड है उसको रिकॉर्ड किया नहीं, और जो घाटा फायदा हुआ उसको हमने आपस में एडजस्ट कर ही लिया। तो कितना निकल के आ रहा है, 177 प्लस 142,500 प्लस 110 प्लस 234,000 प्लस 4,80,000, ये आ गया 11,43,500 का अमाउंट आपका, ठीक है ना। यहाँ पे आपका तो 521,000 Two lakh forty one thousand two fifty, two two four one six seven का अमाउंट एंड one lakh seven thousand zero eighty three. ये फिफ्टी थाउजेंड कुछ गलत कर दिया मैंने, मुझे लगता है कोई कैलकुलेशन गलती क्या होगा, मैं अभी देख के आता हूँ, अभी एक सेकंड के अंदर में, है ना, अभी एक सेकंड में।
Hello, I am Mansi. I am pursuing CA Foundation.
Hello friends, my name is Umair Raza. I am a CMA final student.
Myself Damini Singh and I am currently pursuing CA Inter with COC.
मैंने class 11th में लोकल ट्यूशन classes लिए थे एंड मेरे कंसेप्ट बहुत पुअर थे।
मैंने एक दिन यूट्यूब पे अ, santosh सर का वीडियो देखा था जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा।
फिर मैंने डिसाइड किया कि मुझे classes उन्हीं से परचेज करना है।
Then I purchased classes from COC Education and scored very good marks.
And, uh, वो काफ़ी अच्छी तरीके से पूरे सिलेबस को कवर करते हैं।
For me, COC Education is the one-step solution to clear all my doubts and my concepts.
और thanks to COC के और अब मैं अभी टारगेट कर रहा हूँ के रैंक लाऊं।
Thank you so much Santosh sir, thank you.
Thanks to COC.
As usual बदमाशी, यहाँ पे बदमाश 127 है, आपने बोला भी नहीं, तो ये आपका 50,000 दोनों साइड कम हो जाएँगे, ठीक है ना, मतलब ये टैली कर जाएगा। इसको 50 कम लिख देना, 1093 आ जाएगा एंड 1093 का अमाउंट खत्म हो गई बात। क्लियर यहाँ तक? Yes sir. इसमें कुछ कैपिटल एडजस्टमेंट भी हो सकते हैं, मैं वो भी आपको बता देता हूँ। ऐसे हम लोग एडमिशन रिटायरमेंट बड़ा अच्छा डिस्कशन किया हुआ हमने, और इस बार जो ट्वेल्थ class के बच्चे होंगे उनमें कैपिटल एडजस्टमेंट को हटा दिया गया, बट फिर भी सुन लेना क्योंकि पता नहीं कहीं दिक्कत हुआ तो। और जो बाकी बच्चे हमारे हैं cma ca वाले, उनको तो सब कुछ पढ़ना ही पढ़ना है, तो आप सुनिए ध्यान से कैपिटल एडजस्टमेंट में क्या-क्या बोल सकता था, बहुत ध्यान से मेरी बात सुनना, मैं कराऊँगा नहीं, मैं यहीं पे समझा दूं आपको। देखो यहाँ पे अगर देखा जाए तो एक्स का कैपिटल इतना है, वाई का इतना है और जेड का इतना, नया कैपिटल। देखो और क्वेश्चन क्या बोल सकता था इसके अंदर में, जरा तीनों मिला के बताओ कितना हो गया। 241 250 प्लस 224 167 प्लस 107 083। बच्चे तीनों का मिला के जो टोटल कैपिटल है ना, टोटल कैपिटल इस क्वेश्चन में नहीं करना, बट मैं बता रहा हूं आपको कि और क्या हो सकता था। of फर्म, 5-10 मिनट की बात है, सुन लो पूरा। ये आपका आ रहा 5,72,500 का अमाउंट, अभी जो एग्जिस्टिंग कैपिटल है। मेरे बच्चे ये बोल सकता था क्वेश्चन के अंदर में कि भैया ये जो कैपिटल है ना इनके बीच में, अब ये भी ऐसे नहीं रहेगा, ये कैपिटल इनको अपने profit ratio में करना है। बोल सकता था मेरे बच्चे कि अभी जो कैपिटल हमें दिख रहा है फर्म का, मतलब पार्टनर्स का, वो कैपिटल कितना कितना है, तो हमने कहा कि इसमें अगर देखा जाए तो अभी जो एग्जिस्टिंग है ना तीनों का, वो कुछ इतना इतना है। मैं लिख देता हूं पूरी बातें, जो जो बोल सकता है वो आपका कि इनका कितना है जी, 2,41,250 का अमाउंट एक्स का, वाई का अमाउंट कितना यहाँ पे आपका two lakh twenty four thousand one sixty three का अमाउंट है ना। और जेड का अमाउंट हमें यहाँ पे कितना दिख रहा है, one lakh seven thousand, one lakh seven thousand zero eighty three का, ये अभी एग्जिस्टिंग इनका दिख रहा है। वो कह सकता था कि भैया ये जो आपका मिला के इनका टोटल कैपिटल हुआ, कितना टोटल निकल के आ गया, ये अमाउंट five lakh seventy two thousand and five hundred, ये उनके profit ratio में रहेगा। एडजस्टमेंट आ गया तो कोई बात नहीं, अगर profit ratio में होगा, जरा बताओ नया रेशियो क्या दिख रहा है, it's three is to two is to one, नया रेशियो, सॉरी फोर थ्री टू। तो कोई बात नहीं मेरे बच्चे, इस अमाउंट को फोर थ्री टू में डिवाइड कर दो, फोर थ्री टू नाइन हो गया ना, डिवाइड बाय नाइन इंटू फोर आपका, तो इनका जो निकल के आ रहा है वो आ गया two lakh fifty four thousand four four four, है ना। नया रेशियो, नए रेशियो में कर रहा हूं, अगर, अगर बोलता तो। दूसरे का कितना आ गया आपका यहाँ पे, वो आ रहा है one lakh ninety thousand one ninety eight thirty three का अमाउंट। और तीसरे का आपका जी फोर थ्री टू है, तो आ गया आपका one lakh twenty seven thousand two two two. ये आपका अब न्यू कैपिटल होता है बच्चे, नया कैपिटल। तो उस सिचुएशन में ये जो अमाउंट निकल के आया ना, ये अमाउंट जो आपका निकल के आया, यही अमाउंट हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे लिखते हैं। मतलब ये अमाउंट आने के बजाय हम लोग कितना लिखते हैं, two fifty four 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 four, उसका वन नाइन्टी एट थ्री जो भी आपका। और फिर जो कम ज्यादा अमाउंट बनता, मतलब क्योंकि पक्का है कि पहले आपका अमाउंट कितना था जी, पहले आपका अमाउंट था इतना, अब इतना रहेगा, तो जो भी कम ज्यादा आएगा इनके अकाउंट में वो टू कैश अकाउंट या बाई कैश अकाउंट, मतलब टू कैश या बाई कैश, वो बोल सकता था। और फिर हम क्या करते हैं, कैश अकाउंट भी ओपन कर लेते हैं। कैश अकाउंट में हमारे पास जितना पहले से जो वो लिखते हैं, और जो कैश आएगा जाएगा जो एंड में होगा वही क्लोजिंग चला जाएगा बैलेंस शीट में। ये भी कह सकता था, वो कह सकता था मेरे बच्चे, वो कह सकता है, आपको तैयार रहना है, रटना नहीं है। वो कह सकता है कि देखो जी ये, ये जो आपका कैपिटल है वो इतना कैपिटल, मतलब जो अभी है, अभी है वो इतना नहीं रहेगा, हम लोग कैपिटल सिक्स लैक्स रुपीज रखना चाहते हैं, सिक्स लैक्स रुपीज, और वो उनके profit ratio में, तो ठीक है। फिर सिक्स लैक्स profit ratio में हम क्या करेंगे जी, तीनों का यहां निकाल लेंगे, और उसको हम लोग क्या करेंगे, तीनों का निकाल कर जितना अमाउंट होगा उसी अमाउंट को हम यहां पे लिख देंगे, और जो कम ज्यादा होगा टू कैश या बाई कैश। वो कह सकता है कि भैया छह लाख रुपए profit ratio में नहीं, इक्वली रख दो, तो इक्वली रख देंगे, मतलब जो बोलेगा उस तरीके से एडजस्टमेंट कर लेंगे हम। इसका बहुत डिटेल अभी हम लोग एडमिशन रिटायरमेंट इस समय देखेंगे, बट यहां भी पॉसिबिलिटी है, तो कोई बात नहीं, हम उस तरीके से कर लेंगे जी, ये कौन सी बड़ी बात है। वो कह सकता है कि, अ, कैश अकाउंट की जगह पे करंट अकाउंट से एडजस्टमेंट करो। याद रखना सीबीएसई बोर्ड के अगर बच्चे हैं और अभी 2021 मार्च, जो मार्च या मई में जो एग्जाम होने वाला है, अगर आप उसके हैं तो एडजस्टमेंट आने के चांसेज नहीं, क्योंकि आपके लिए स्पेशली हटाया गया कोविड के चक्कर में, लेकिन पढ़ के जाना। लेकिन जो बाकी मेरे बच्चे देख रहे हैं, cma इंटर के हो, cma फाउंडेशन के हो, ca इंटर फाउंडेशन के हो, या किसी बीकॉम में किसी भी कोर्स के हैं, तो आपको ये सब समझना मेरे बच्चे, ये यहाँ भी समझाऊंगा वहां भी, और आपको रेगुलर class में मैंने बताया हुआ है, ठीक है ना। तो जैसे भी आएगा हम उस काम को कर लेंगे, ठीक है। ये हो गया काम आपका रिवैल्यूएशन अकाउंट का पूरा हमने दिखाया। नाउ मैं आपको अब कुछ और बताना चाहता हूं, मेरी बात सुन लो। मैं पहले इसको क्लीन कर लूं, मैं पहले क्लीन कर लूं। लास्ट टॉपिक में हम लोग चल रहे हैं, बट क्लीनिंग इज मस्ट, हम लोग अच्छा करते हैं काम। पहले इसको हटा लूं मैं, ठीक है, ये हटा दूं, ये हटा दूं, ये हटा दूं, ये हटा दूं, ये भी, ओ चला गया, शिट, कोई बात नहीं, मैं उसको दोबारा लिख दूंगा, और उसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं। मेन चीज पे आइए। आप अगर यहां पे ध्यान से देखो तो हम लोगों ने क्या किया बच्चे, हम लोगों ने क्या किया, अगर यहां पे आप ध्यान से देखिए, वो क्या कर रहा हूं मैं, हटाए जा रहा हूं। हम्म, अगर मैं मेरी बात को आप ध्यान से देखें यहां पे, तो इसको पूरा पता हम लोगों ने क्या किया, हमने ये रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाया बच्चे, और सारे एसेट्स लायबिलिटी को हमने रिवैल्यू किया, सबको रिवैल्यू किया, और रिवैल्यू करके हमने रिवैल्यू किए हुए फिगर पे दिखा दिया। हो सकता है एग्जाम में कहे कि भैया ये जो आपके एसेट्स हैं या जो लायबिलिटीज हैं जिनको आपने रिवैल्यू किया, उनको रिवैल्यू किए हुए फिगर पे यहां पे नहीं दिखाना। वो कह सकता है, वो कहेगा कि भैया आप उसके ओरिजिनल फिगर पे दिखाओ, मतलब जितना पहले बैलेंस शीट में था ना उतने पे ही दिखाओ। पढ़ा है हम लोगों ने concept of memorandum revaluation account. मेरे बच्चे अगर वो ऐसा कह देगा कि आपको जो एसेट्स लायबिलिटी को आपने रिवैल्यू किया उसको पुराने फिगर पे दिखाइए, तो आप जानते हैं कि इसके बाद हम लोग बनाते हैं यहाँ पे एक नया अकाउंट जिसका नाम होता है मेमोरेंडम, मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन अकाउंट। अगर कह देता तो रिवैल्यूएशन अकाउंट है ना, ये, ये, ये करते हैं। और उस केस में जि-, जिनको हमने डेबिट में लिखा वो फिर रिवर्स हो जाएंगे, क्रेडिट में चले जाएंगे, यानी कि बाय स्टॉक कितना जी, 10,000, जितना टू मशीन तो यहां पे क्या हो जाएगा, बाय मशीन। याद रखना ये बनेगा रिवैल्यूएशन जब हमें बैलेंस शीट में नया फिगर दिखाना है, लेकिन पुराने फिगर को ही दिखाना है तो पहले बनेगा रिवैल्यूएशन अकाउंट, इसको जैसे किया बिल्कुल वैसे ही, और इसके बाद ही यहां बनेगा मेमोरेंडम। मशीन हो गया 26,000, फिर आपका प्रोविजन हो गया by provision for doubtful debts कितना जी 7,500। यहां पे बाय बिल्डिंग तो यहां पे टू बिल्डिंग हो जाएगा कितना आपका 80,000, और यहां पे बाय क्रेडिटर्स तो टू क्रेडिटर्स हो जाएगा कितना आपका 3,000। तो नो डाउट कि जो प्रॉफिट आया था अब आ जाएगा यहां पे क्या, by loss, loss on memorandum revaluation. याद रखना ये जो प्रॉफिट होता है हम ये ओल्ड पार्टनर्स, ये हम ओल्ड पार्टनर्स ओल्ड रेशियो में देते हैं, जानते हो इस बात को ना। लेकिन मेरे बच्चे मेमोरेंडम में जो प्रॉफिट लॉस आएगा ये हम क्या करेंगे, new partners, new partner new ratio में देते हैं। तो यहां पे न्यू पार्टनर में पार्टनर तो सेम है एक्स वाई जेड, उनका न्यू रेशियो क्या है जी four is to three is to two, तो आपको four is to three is to two में इसको डिवाइड कर देना है एक्स वाई जेड के अंदर में। फिर जो ये अमाउंट निकल के आएगा वो कहां चला जाएगा, पार्टनर्स अकाउंट में, यानी कि इस साइड में। और फिर अब जो न्यू बैलेंस शीट बनेगा उस न्यू बैलेंस शीट में कोई भी चीज अपडेट नहीं होगा, जो पुराना जितना था उसी पे दिखेगा। स्टॉक पुराना कितने पे था 120 पे, मशीन पुराना कितने का था आई थिंक 260 पे, ये कितने का 4 लैक्स का, एंड सो ऑन। तब भी बैलेंस शीट टैली कर जाएगा। सब फिर बैलेंस शीट को टैली करेगा, जितना बढ़ाया उतना घटा भी तो दिया पार्टनर्स कैपिटल में, किसी और रेशियो में बैलेंस शीट टैली करेगा। हम लोगों ने पढ़ा हुआ है, आपने पढ़ा, इस बात को ध्यान रखना, मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन अकाउंट बनता है जब वो कहेगा कि भैया आप फिगर्स को पुराने पे ही दिखाइए, तो फिर अगर इसमें बढ़ा जो हमने एंट्री किया था उसको रिवर्स करना होगा और काम पूरा। यह भी हो सकता है कि जितने भी आइटम्स हैं उनमें से कहे वो कि सिर्फ स्टॉक को और मशीन को ही पुराने फिगर पे दिखाना है, तो फिर मशीन और स्टॉक का रिवर्सल होगा। वो कहेगा नहीं जी आपको मशीन और क्रेडिटर्स को पुराने फिगर पे दिखाना है, तो सिर्फ मशीन और क्रेडिटर्स का ही यहाँ पर जो जिसके बारे में कहेगा उन्हीं को सिर्फ पुराने पे दिखाना है। कुछ ना बोले, बोले कि भैया सारे एसेट्स लायबिलिटी को पुराने पे दिखाना है, तो इन सब का यहाँ पे क्या करेंगे हम रिवर्सल कर देंगे। क्लियर? यहाँ पे ये बात ध्यान रखना मेरे बच्चे, ये चीज आप जानते हैं। हाँ, एक लास्ट पॉइंट इसी पे मेमोरेंडम को लेकर ही आपको कुछ ऐसा बोल सकता है, टेंथ क्वेश्चन देखेंगे और इसको हम फिर एंड करते हैं। पढ़िए मेरे साथ टेंथ क्वेश्चन।
पढ़ेंगे आप tenth question. ABC are sharing profit losses in the ratio 532. They decided to share future profit and losses 235 with effect from 1st April 2021. ठीक है। They also decided to record the effect of the following revaluation without affecting the book value of assets liability by passing a single adjustment entry. ये क्या है? मतलब वो कहता है कि आपने देखो यहाँ पे कितनी सारी एंट्री हो गई। अभी जो अगर, अगर इस कॉन्सेप्ट को लेके चले तो एक एंट्री क्या हो गया जी, ये आपका निकल के आएगा, इतनी सारी एंट्री, एक ये एंट्री हो गया। यहाँ पे मेमोरेंडम में कई सारी एंट्री हो गई। वो कहता है इतनी एंट्री पास नहीं करना। वो कहता है कि भैया ये जो land building, plant machinery, creditors और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेज का जो वैल्यू रिवाइज्ड हुआ है, आपको रिवाइज्ड वैल्यू नहीं दिखाना बैलेंस शीट में। पढ़ो ना, वो कहता है second line, they also decide to record the effect of following revaluation without affecting the book value of assets liability. बिना एसेट्स लायबिलिटी के वैल्यू को चेंज किए बगैर इसका इफेक्ट दिखाओ, और इफेक्ट भी कहता है सिर्फ एक एंट्री के थ्रू। मतलब यहाँ पे हमें पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, आपका रिवैल्यूएशन अकाउंट, नो कुछ नहीं बनाना, वो कुछ नहीं बोल रहा, बोला सिर्फ एक एंट्री करके दिखा दो। अब मैं क्या करूंगा, वही चीज मेरे बच्चे जो हमने पहले सीखा हुआ है कि जब कोई चीज हम लोग पुराने में जितना है उतने पे ही अगर नए में भी दिखाना चाहते हैं, जैसे कि हमने पढ़ा था ना रिजर्व का हो गया किसी चीज का, तो जो उसमें घाटा फायदा सिर्फ उसका एडजस्टमेंट कर लेते हैं। क्या करेंगे टेंथ क्वेश्चन में, ये देखिए है ना, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है 2 3 4 नंबर के लिए। टेंथ क्वेश्चन कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे, टेंथ क्वेश्चन जरा बताओ क्या क्या हो रहा है। पहले तो आप लिखेंगे computation of, computation of profit, माफ कीजिए net profit, net profit, computation of net profit, net profit oblique loss on revaluation. हम चेक कर लेते हैं कि क्या निकल के आता है। तो मेरे बच्चे लैंड बिल्डिंग, लैंड बिल्डिंग पे चेक करो, बैलेंस शीट में मतलब बुक वैल्यू क्या था 5 है, वैल्यू 550 हो गया, तो 50,000 से वैल्यू बढ़ गया है ना, किया ना हम लोगों ने class में। ये प्लांट मशीनरी 250 था, 240 हो गया, तो प्लांट मशीनरी में आपका 10,000 से वैल्यू कम हो गया। कहता है कि क्रेडिटर्स आपका 60 से 55 हो गया, लायबिलिटी कम हो रहा है, फायदा हो रहा है, तो क्रेडिटर्स में भी हमें फायदा हुआ है, है ना, ये फायदा घाटा है, प्रॉफिट आपका है, अ, कितना जी 5000 का है ना, 5000 का, याद रखना ये फायदा घाटा है, प्रॉफिट कितना हो रहा है, है ना, ऑन रिवैल्यूएशन वो हम देख रहे हैं, तो प्रॉफिट ये हो रहा है, ये, ये लॉस हो रहा है, और आपका आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस बढ़ गया, घाटा हो गया, तो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस जो है घाटा हो गया माइनस कितने का जी, 15,000 का।
तो नेट कितना घाटा फायदा, 55 माइनस 25, आई थिंक 30 हो गया ना, 55 माइनस 25, यस 30,000। ये 30,000 आपका हो गया net profit on, on revaluation. Revaluation कहते हैं भैया जो वैल्यू पहले बुक में था वही बाद में भी रहेगा, लेकिन इससे जो घाटा फायदा उसका एक एंट्री पास करके दिखा दो, मतलब कोई रिवैल्यूएशन अकाउंट नहीं बनाना, कोई मेमोरेंडम नहीं बनाना, कुछ नहीं, बस घाटा फायदा एडजस्ट कर दो। तो ठीक है, इतने का हो गया जी। अब हमें क्या करना पड़ेगा कि जब हम, अ, पुराने फिगर पे ही रखना होता है तो घाटा फायदा हम सेक्रीफाइसिंग गेनिंग रेशियो में करते हैं, तो हमें क्या करना होगा, नंबर 1। अब नंबर 2 में यहां लिख देता हूं मैं, नंबर 2 में computation of gaining oblique sacrificing ratio हम ये निकालेंगे, और आपका पार्टनर्स फटाफट फटाफट old share, new share, new share and gaining share. बताइए पार्टनर्स के नाम, एबीसी। ओल्ड शेयर बताइए, 532, 5 by 10, 3 by 10 and 2 by 10। New share बताइए, अ, 235, 2 by 10, 3 by 10 and 5 by 10। Gain new minus old, 2 by 10 minus 5 by 10, ये तो माइनस थ्री बाई टेन आ गया, मतलब ये सेक्रीफाइस कर रहा है, और ये आ जाएगा थ्री बाई टेन, गेन कर रहा है, इसका कुछ भी नहीं आया। तो एंट्री क्या हो जाएगा इसका, गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग, मतलब C's capital account debited to A's capital account. कितना, क्या पूरे 30 से? नहीं सर, 30 में जो हम गेन करेंगे थ्री बाई टेन है ना, जितना गेन होगा उसी से तो करेंगे, 9,000 एंड 9,000, ये भी कॉन्सेप्ट खत्म हो गया। क्लियर? तो अगर मान लो हमें क्वेश्चन कह देंगे कि आपको वैल्यू पुराना जो था उसी पे रखना है, तो, तो हम बनाएंगे रिवोल्यूशन, फिर मेमोरेंडम रिवोल्यूशन। बट कहेंगे कि नहीं जी आपको सिर्फ एक एंट्री पास करना है, तो ना बनाएंगे रिवोल्यूशन ना बनाएंगे मेमोरेंडम, हम एडजस्टमेंट एंट्री पास कर देंगे और फिर उसके बाद जो चीजें हैं ओल्ड फिगर पे ही बैलेंस शीट में चली जाएंगी। क्लियर यहां तक? ये सर टॉपिक्स खत्म हो गए। मैं जल्दी से इसका थ्योरी खत्म करके, मतलब पढ़ा के और class को आज खत्म करूं। मेरे, मुझे भूख लग गई है, मुझे खेलने का मन कर रहा है, मैं बहुत कुछ करना चाहता हूं आज, तो पहले इसको मैं एंड कर लूं आपके लिए। ठीक है बच्चे, ये रहा। आइए अब हम इसको देख ले थ्योरी के रूप में क्या क्या, एक्चुअली हम लोग सब थ्योरी खत्म कर ही चुके हैं, कुछ बचता नहीं है, बट एनीवे फिर भी देख लीजिए। यहाँ पे सुनेंगे, इसमें partnership agreement defines the relationship among the partners. ये हम लोग ऑलरेडी पार्टनरशिप में प-, पढ़े हुए हैं कि पार्टनरशिप का मीनिंग क्या होता है। आपको देखना है कि a firm is reconstituted, firm reconstitute होती है, मतलब आपका फर्म कहां चला गया, ये तो पहले इसको बंद करो, ध्यान रखना मेरे बच्चे। फर्म का, फर्म इज, इज व्हाट, एक एग्रीमेंट है पार्टनर्स के बीच में। तो जो पार्टनरशिप फर्म है ना, ये जब तब तब रिकॉन्स्टिट्यूट होगी, मतलब दोबारा मानी जाएगी कि क्रिएट हुई है, जब जब उनके बीच का रेशियो चेंज होगा। पार्टनरशिप के बीच में जो profit ratio होता है जब चेंज होता है तो हम बोलते हैं क्या, फर्म फिर से रिकॉन्स्टिट्यूट हुई है। तो कहता है कि एनी, ये देखना, partnership agreement defines the relationship among the partners. Partnership agreement की बात की जा रही है। Whenever there is a change in the relationship, मतलब कि profit ratio चेंज हो जाएगा, ये सब चीजें, it results in reconstitution of the firm. Firm फिर से रिकॉन्स्टिट्यूट हुई, मतलब नई क्रिएट हुई है, मानेंगे। In other words, any change in existing agreement of partnership is reconstitution of firm. ध्यान रखना, जब भी एग्रीमेंट में कोई चेंज होगा, जब भी पार्टनर्स के बीच में एग्रीमेंट चेंज होगा, हम मानेंगे कि पार्टनरशिप फिर से रिकॉन्स्टिट्यूट हुई है। और ये, अ, रेशियो, अ, अ, आपका एग्रीमेंट कब कब चेंज होता है? जब change in profit ratio होगा, जब कोई नया पार्टनर आएगा, नया पार्टनर आएगा तो रेशियो चेंज होगा जी। जब रिटायरमेंट होगा, कोई पार्टनर रिटायर हो जाएगा तब रेशियो चेंज होगा हमारे बीच में। जब किसी का डेथ हो जाएगा तब, तब चेंज होगा। जब दो फर्म मिलके एक नई फर्म बनाएगी तब भी वहां पे चेंज होगा। तो वही बात किया जा रहा है, ये एग्जाम में बड़ा ही इंपॉर्टेंट है कि भैया what do you mean by आपका रिकॉन्स्टिट्यूशन of the firm. तो आप बोलेंगे कि whenever there is change in agreement among the partners due to any circumstance, it is called reconstitution of the firm. It can occur in the following circumstances. कौन कौन सा? कहता है कि change in profit ratio, admission हो जाए, रिटायरमेंट हो जाए, डेथ हो जाए, या फिर अमलगमेशन हो जाए, मतलब दो फर्म मिलके एक नया फर्म बनाते हैं तो फिर से यहाँ पर एग्रीमेंट चेंज हो जाएगा, ये आपको निकल के आएगा। Reconstitution of the firm always leads to change in profit ratio among the partners. जब भी इनमें से कुछ भी होगा तो कंफर्म्ड है कि profit ratio चेंज होगा ही होगा। नाउ इसके बाद हमारे पास आपका निकल के आता है आगे कि change in profit ratio मैं बता ही चुका हूं।
जब profit ratio चेंज होगा, ये भी एग्जाम में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि जब profit ratio चेंज होगा तो क्या-क्या एडजस्टमेंट हमें करने पड़ सकते हैं। आपने देखा कि हमें रेशियो एडजस्ट करना पड़ता है जी, हमने देखा ना अभी बच्चे कि रेशियो चेंज करना पड़ता है, गुडविल का ट्रीटमेंट करना पड़ता है, रिजर्व इनको ट्रीट करना होता है, एसेट्स लायबिलिटी को रीअसेस रीवैल्यू करना पड़ता है। ये हो गया आपका। और इसके बाद तो अब कुछ थ्योरी इसका बचता नहीं है, बाकी चीजें हम लोग ऑलरेडी कर ही चुके हैं। एडजस्टमेंट गुडविल का हमने सब सीख ही लिया है, आपका ट्रीटमेंट of रिजर्व सब मैंने बता ही दिया। अरे हाँ, एक चीज और मैं कहीं भूल ना जाऊं, ये तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। एक और चीज आपको कंफ्यूज करता है जिसका नाम है एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड। मेरे प्यारे बच्चों, मेरे भोले भोले बच्चों, employees provident fund it's always liability for the company. ये रिजर्व मत समझ लेना। एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड कह दे, एम्प्लॉयज प्रॉफिट शेयरिंग फंड कर दे, एम्प्लॉयज अगर जोड़ दिया employees profit sharing fund, employees provident fund या प्रोविडेंट फंड, ये सब एम्प्लॉय के पैसे होते हैं। एक समय के बाद या रिटायरमेंट के टाइम पे उनको मिल जाता है। तो जब भी ये नाम दिखेगा ना आपको, तो ये लायबिलिटी ट्रीट होगा, इसका बढ़ना घटना रिवैल्यूएशन अकाउंट में जाएगा। इसको आप रिजर्व मत मान लेना कि भैया कुछ ना बोले तो हम पार्टनर्स कैपिटल में डाल देंगे, सब पाप हो जाएगा, सब खत्म हो जाएगा। तो employees provident fund is a liability and therefore is not distributed among the partners. इस बात को ध्यान रखेंगे आप। फिर इसके बाद मेरे बच्चे आगे तो हमने चीज बता ही दिया कि एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट लॉस को अगर हम थ्रू कैपिटल अकाउंट एडजस्ट करना चाहते हैं तो कैसे करते हुए हमने बता ही दिया आपको। वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व के बारे में बता ही दिया, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व के बारे में आपको मैंने सब बता ही दिया, और ये चैप्टर हमारा अंत हो गया, the end. लो लिखता नहीं बदमाशी, लिखता नहीं, इससे तो गुस्सा आता मुझे। द, द एंड, ओह क्या मस्त लिख रहा है, ठीक है ना। और आप fill the power, fill the power, आप इस पावर को फिल करें और पावर को फिल करके आपने पापा मम्मी को बोले कि हम अब बहुत स्ट्रांग है, पावरफुल है, हमारे सर ने हमें बहुत स्ट्रांग बना लिया है। और मेरे बच्चे फिर से बोल रहा हूं कि revision lecture के बाद जो आपने प्रॉपर class में आपने पढ़ा हुआ है उन क्वेश्चंस को पलटना है, इसका एडजस्टमेंट ऐसे था ऐसा, सब अब आपको याद आएगा। अब आपको 15-20 घंटे का lecture दोबारा नहीं देखना, आपको अच्छा revision हो जाएगा, ठीक है ना। और इसके बाद जब तीसरी बार revision करना होगा, बस पेज ही पलटना होगा, कहीं कुछ फंस गए, कुछ दिक्कत आई तो आप नोट डाउन कर लेना कि कब कौन सा टॉपिक समझाया, उस उतने मिनट पे देख के फिर काम खत्म करना। आप सबको bye bye tata, bye bye tata. आप मस्ती कीजिए, एंजॉय कीजिए और जितना मस्ती करना कीजिए, बट पढ़ाई भी खूब सारे करें। चलो बच्चे, थैंक यू, थैंक यू बच्चों, थैंक यू जी।
Hello, I am Mansi. I am pursuing CA Foundation.
Hello friends, my name is Umair Raza. I am a CMA final student.
Myself Damini Singh and I am currently pursuing CA Inter with COC.
मैंने class 11th में लोकल ट्यूशन classes लिए थे एंड मेरे कंसेप्ट बहुत पुअर थे।
मैंने एक दिन यूट्यूब पे santosh सर का वीडियो देखा था जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा।
फिर मैंने डिसाइड किया कि मुझे classes उन्हीं से परचेज करना है।
Then I purchased classes from COC Education and scored very good marks.
And uh, वो काफ़ी अच्छी तरीके से पूरे सिलेबस को कवर करते हैं।
For me, COC Education is the one-step solution to clear all my doubts and my concepts.
और thanks to COC के और अब मैं अभी टारगेट कर रहा हूँ के रैंक लाऊं।
Thank you so much Santosh sir, thank you.
Thanks to COC.